हाँ जी, गुड मॉर्निंग। <clears throat> तो सेकंड पार्ट है हमारे मर्जर एंड एक्विजिशन का। टाइम ज़्यादा लगेगा मर्जर एंड एक्विजिशन में, पर टॉपिक इजी है। फर्स्ट पार्ट किया जिसमें मर्जर की बात किया था, बेसिक्स चीज़ें किया था और वो हमारा हो गया। अब पार्ट नंबर टू याद रखना कि पहले पार्ट की अपेक्षा पार्ट नंबर टू ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें क्वेश्चंस जो होंगे वो यूनिक क्वेश्चन है। हर एक क्वेश्चन ऐसा लगेगा यार ये अलग है, पहले क्वेश्चन की अपेक्षा दूसरा क्वेश्चन आपको अलग ही मिलेगा। स्टार्ट कर रहे हैं हम डी मर्जर से, ठीक है सर। मर्जर क्या होता था सर? मर्जर होता था कि दो कंपनी मिल जाती थी या एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद रही थी। डी मर्जर क्या होता है? एक कंपनी है, उसके दो डिवीजन हो गए, वो दोनों को डीमर्ज कर, ठीक है। तो ये सारी चीजें ये डीमर्जर में हमको पढ़ना है। ओके सर, देखिए स्टार्ट करें हम लोग क्लास। कॉन्सेप्ट नहीं है, एक ही क्वेश्चन है, वो एक क्वेश्चन आपको करके जाना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, और अगर देखोगे तो क्या ये हमारे इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है? यस, क्वेश्चन नंबर है T Y K twenty two. Okay sir, तो स्टार्ट करें। क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ। The following information is relating to Fortune India Limited. एक कंपनी है जिसका नाम है फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड। मैंने डायग्राम के थ्रू आपको समझाया था, तो ये डायग्राम आपके पास बना होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड एक कंपनी है और उसके दो डिवीज़न है, एक है फार्मा डिवीज़न, ये फार्मा डिवीज़न दिख रहा होगा, और एक है एफएमसीजी डिवीजन। एफएमसी एक कंपनी है फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, उसके दो डिवीजन है, फार्मा और एफएमसी। पेड अप शेयर कैपिटल जो फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड है, इसकी शेयर कैपिटल है तीन लाख शेयर और एक रुपए का एक है, शेयर का प्राइस एक रुपए। फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, यहां से क्वेश्चन घूमता है, यहां से स्टोरी आपकी स्टार्ट हो रही है। जो फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड है, इन्होंने डिसाइड किया कि डीमर्ज कर दिया जाए किसको, फार्मा, फार्मा डिवीजन को अलग कर देते। फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड यही रह जाएगा, इसमें सिर्फ एफएमसीजी रहेगा, और एक फार्मा डिवीजन को अलग कर रहा है और एक नई कंपनी बना रहा है। इस डिवीजन को हम एक कंपनी बना दे रहे हैं और उस कंपनी का नाम रखने का सोचा है हमने फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड। ठीक है सर, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड जो है उसमें सिर्फ एफएमसीजी रह जाएगा, फॉर्च्यून फार्मा फार्मा लिमिटेड बना दिया। अब जब कंपनी बनी है तो शेयर होल्डर तो होना चाहिए, और सर ये एग्जिस्टिंग जो शेयर होल्डर है ये किसके है? ये तो फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड के। तो नई कंपनी बनी है तो ये लोग थोड़ी ना मानेंगे, ये कहेंगे भाई ये फार्मा भी तो हमारा है, अगर आप शेयर इश्यू कर रहे हैं तो आप किसी और को नहीं कर सकते, आप हमें ही शेयर इश्यू करेंगे। सीधी सी बात यही है। ये कंपनी है कुछ नहीं है, डिवीजन है, और डिवीजन के मालिक अल्टीमेटली हम ही है, तो आप हमें शेयर इश्यू करोगे और बिना पैसों के करोगे। ठीक है, ठीक है सर, डिटेल दे रखा है, एक अप्रैल ये इंपॉर्टेंट है, एक अप्रैल 2009 को अलग कर दिया, एक अप्रैल 2009। जो डिटेल्स दे रखा है वो डिटेल्स फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड का दे रखा थर्टी फर्स्ट मार्च 2009 को। इसका मतलब क्या समझे? इसका मतलब सकते हैं सर ये जो फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड है इसमें दोनों चीजें हैं, फार्मा भी है प्लस एफएमसीजी भी है, दोनों है। और एक अप्रैल का डेटा किसका दे रखा है? फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड का। मतलब ये नई कंपनी के बाद इट मीन्स उन्होंने डिटेल किसका दे रखा, सुनना ध्यान से। एक तो उन्होंने टोटल डिटेल दे रखा है फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड का जिसमें दोनों इंक्लूड है, और फार्मा का फिर अलग से दे रखा। तो क्या इसकी मदद से आप एफएमसीजी की इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो? यस। सपोज मैं क्या कहना चाहता हूँ, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड में सिक्योर लोन थे तीन हजार लाख, ये बोल रहा हूँ थर्टी फर्स्ट मार्च की इंफॉर्मेशन, उसमें से फार्मा का है चार सौ लाख के, तो बताओ एफएमसीजी के कितने रहे होंगे, निकल सकता है। टोटल है तीन हजार, उसमें से फार्मा डिवीजन का है चार सौ लाख, तो बचा हुआ किसका आ जाएगा? एफएमसीजी। ऐसा डिटेल दे रखा है। ठीक है, आगे बढ़ो। यस, आगे लिखा है board of director of the company have decided to issue, issue करेंगे necessary equity shares of Fortune India Limited एक रुपए का एक without any consideration to the share holder of Fortune India Limited. Sir क्या कहना चाहता है क्वेश्चन? क्वेश्चन ये कहना चाहता है कि साहब ये जो शेयर होल्डर है ये एक एक्चुअल में शेयर होल्डर किस, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, इनको शेयर इश्यू कौन करेगा? फार्मा डिवीजन, मतलब Fortune Pharma Limited shares issue करेंगे। कितने? एक रुपए का एक, बिना पैसे लिए हुए करना ही चाहिए था, पर कितने शेयर इश्यू करेगा? तीन हजार शेयर इश्यू करेगा इन लोगों को, या फिर पंद्रह सौ शेयर इश्यू करेगा, या एक हजार शेयर इश्यू करेगा, या छह हजार शेयर इश्यू करेगा। बस ये निकालना कि आखिर ये कितने शेयर्स इश्यू कर रहा है, कौन इश्यू कर रही है? फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड। किसको? Share holder of Fortune India Limited. ठीक है, ऑलरेडी इनके पास कितने शेयर्स हैं सर? तीन हजार लाख शेयर्स। ठीक है, और देखते हैं इंफॉर्मेशन कुछ दिया रहेगा। Transfer liability and asset at book value, ठीक है, हमें जो चाहिए पॉइंट नंबर बी में estimated profit for the year नौ दस, दो हजार नौ दस का प्रॉफिट एस्टिमेटेड, एस्टिमेटेड का मतलब समझ गया, फ्यूचर का प्रॉफिट ग्यारह हजार चार सौ लाख फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड।
Sir Fortune India Limited estimated का मतलब फ्यूचर, मतलब सिर्फ किसका होगा, एफएमसीजी। बोले प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है 11,400 लाख और प्राइस अर्निंग रेशियो भी पैराग्राफ में लिखा हुआ है, वो है 42। ठीक है, ऐसे ही एस्टिमेटेड प्रॉफिट इसका भी दे रखा है, किसका सर, ये, अ, फार्मा डिवीजन का, ये फार्मा डिवीजन का है। ठीक है, कितना, 1470 लाख, मतलब फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड। और प्राइस अर्निंग रेशियो भी दे रखा है और एमपीएस भी दे रखा है। मेरे ख्याल से पैराग्राफ पढ़ोगे तो आपको दिख जाएगा ये सारी के सारी। पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि रेशियो बताइए कि फॉर्च्यून फार्मा, फॉर्च्यून फार्मा मतलब समझ गए ना, फार्मा डिवीजन कितने शेयर्स इश्यू करेंगे, किसको, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड के शेयर होल्डर। अब ध्यान से मेरी समझना पड़ेगा तभी काम। सवाल क्या है, सवाल है कि भाई साहब ये कितने शेयर्स इश्यू कर रहा है इन लोगों को। एक बात बताओ, सुनना ध्यान से, क्या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पता है? यस। क्या एमपीएस पता है? यस। क्या ईपीएस पता है? यस। अगर मैं एमपीएस को डिवाइड कर दूं, price, sorry price earning ratio पता है, अगर मैं एमपीएस को डिवाइड कर दूं प्राइस अर्निंग रेशियो से तो कुछ तो आएगा सर, ईपीएस आ जाएगा। ठीक है, ईपीएस आ जाएगा 24.5 डिवाइडेड बाय 20, सर ईपीएस आ गया 0.9। यहाँ तक कोई दिक्कत? अब जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है 1470 पर शेयर मालूम है तो क्या नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकते हैं? हाँ सर, 1470 लाख है और ईपीएस मालूम है तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकते हैं। मतलब चौदह सौ, चौदह सौ सत्तर डिवाइडेड बाय पॉइंट नाइन एट, तो नंबर ऑफ शेयर्स है 1500। मतलब यार इस कंपनी के नंबर ऑफ शेयर्स है 1500 लाख और इनके ऑलरेडी शेयर कितने हैं, 3000 लाख। तो बस इतनी सी बात है कि बताओ 3000 लाख पर हम 1500 लाख शेयर इश्यू कर रहे हैं तो रेशियो बताइए, और रेशियो आ गया पॉइंट फाइव मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाएगा। दूसरे नंबर पे क्या मांग रहा है, एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस, किसका, एफएमसीजी का, एमपीएस मांगा है, हिसाब किताब यही हो जाएगा। सर 11,400 लाख का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है और नंबर ऑफ शेयर्स तो 3000 है, 3000 लाख, तो उससे निकल जाएगा ईपीएस, और ईपीएस को मल्टीप्लाई करेंगे 42 से तो एक्सपेक्टेड मार्केट प्राइस आ जाएगा। बोलो हाँ, क्या है हमने सर ये भी निकल गया, इसमें भी मजा आ गया। दूसरा क्या मांग रहा उसके अलावा book value per share, book value per share कैसे निकालते हैं sir? Share cap net worth divided by number of shares. पर यार नेटवर्थ तो नहीं दिया है। अगर सर नेटवर्थ नहीं दिया है, किस किस का बुक वैल्यू पर शेयर? दोनों का। तो सर ये टोटल है, टोटल में फार्मा का मालूम है तो एफएमसीजी का बैलेंस ही फिगर निकल जाएगा। इसका हम एसेट्स जोड़ देंगे और लायबिलिटी का को माइनस कर देंगे तो नेटवर्थ ही आएगा, और net worth divided by number of shares करेंगे तो बुक वैल्यू पर शेयर आ जाएगा, और वही मैंने निकाला। एसेट्स में से आउटसाइड लायबिलिटीज माइनस कर दिया तो ये आ गया नेटवर्थ डिवाइडेड बाय मैंने नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स किया तो ये आ गया book value per share. Question, अ, देखा जाए तो मुश्किल नहीं था, पर क्वेश्चन बड़ा था, समझने में मुश्किल हो, करना पड़ेगा, एक बार पक्का करो। आगे ज़्यादा टेंशन नहीं है, आगे अब क्वेश्चन ही क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन क्वेश्चन हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 40 आया था एग्जाम में, तो चलो यार करवाऊं कि नहीं करवा ही दो ना सर। वैसे मैंने नहीं करवाया था, इसको ऐसे ही रफली डिस्कस कर लिया था, पर फिर भी मैं पढ़ देता हूँ। अ, हमें वैल्यू निकालना है, एक बिजनेस है जिसका नाम है पी क्यू आर लिमिटेड, उसका वैल्यू निकालना, उसका कैश फ्लो दिया है तो no doubt present value, value of business सब प्रेजेंट वैल्यू निकालनी। चौदह सौ सत्तर, चार सौ अस्सी, छः सौ चालीस, आठ सौ साठ, ग्यारह सौ सत्तर। और बोले पाँच साल बाद जो कैश फ्लो है उसमें आठ परसेंट का परपेचुअल ग्रोथ होगा, तो सर टर्मिनल वैल्यू निकल जाएगा। और perpetual cash flow terminal value नहीं है भैया ये, पर पे मैं मुझे एक मिनट के लिए टर्मिनल वैल्यू लगा था ये क्या निकाल कर दे दिए पाँच, नहीं नहीं, बोले at the end of fifth year में ये था दस हजार दो सौ साठ परपेचुअल कैश फ्लो। यहाँ इतना कंफ्यूजन है तो भैया ये क्या है फिर, पर दिया है तो दिया। दस हजार दो सौ साठ से फिर मैंने टर्मिनल वैल्यू निकाला और डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना है ट्वेंटी परसेंट और ग्रोथ रेट है आठ परसेंट, उससे मैंने वैल्यू ऑफ बिजनेस निकाला, ठीक। और वैल्यू ऑफ फर्म ही तो मांगा था तो वैल्यू ऑफ फर्म निकाला। आगे the firm has outstanding debt तीन हजार छह सौ बीस, तो वो माइनस करना। और कैश एंड बैंक बैलेंस जो दिया है दो हजार सात सौ दस, मेरी नजरों में इसमें प्लस होना चाहिए, पर नहीं किया इंस्टीट्यूट ने। कैश तो प्लस होना चाहिए ना यार, क्योंकि ये जो फ्यूचर का कैश फ्लो है और कैश मेरे पास है तो वो तो इसमें नहीं जुड़ा होगा, कैश प्लस होना चाहिए, पर नहीं किया इंस्टीट्यूट। खैर इस मैटर पे मैं बात नहीं करूंगा, सीधा डेट माइनस किया और क्या मांगा था, वैल्यू पर शेयर मांगा था, तो डिवाइडेड बाय ये वैल्यू ऑफ इक्विटी आ गया, divided by number of shares किया तो क्या आ गया, वैल्यू पर शेयर, that's it, ये आ गया two forty one point two nine.
That's it. Question अच्छा था। और बोले अगर दो सौ पच्चीस रुपये है तो बताइए गुड ऑफर है कि नहीं है, तो ये तो आप बता सकते हो अंडर प्राइस है क्यों। Two forty one point two nine निकला है आपका शेयर का प्राइस और ये दो सौ पच्चीस बोल रहा है, तो दो सौ पच्चीस में हम क्यों बेचेंगे भैया शेयर्स। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू बनाना पड़ेगा, अच्छा क्वेश्चन है, टाइम लगेगा, मेरे ख्याल से दो घंटे भी लग सकते हैं, लग जाने दो, क्यों टेंशन ले, एक घंटा क्या नहीं बर्बाद कर देते। तो टी वाई के सिक्सटीन है सर, इसको भी देखिए क्या, देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन है सर, यस लिमिटेड एक कंपनी है, यश लिमिटेड, और किसको एक्वायर करने का सोच रहा है, नो लिमिटेड। यस लिमिटेड खरीद रहा है, नो लिमिटेड को कैश फ्लो दिया है, यस लिमिटेड का दे दिया है और यस प्लस नो दोनों का मिलाकर दिया हुआ है। अगर यस लिमिटेड अकेला अकेला काम करता तो क्या होता, अगर हम नो को भी मिला देते तो क्या होता। जो अर्निंग है वो पाँच परसेंट का ग्रोथ है अगर हम मर्जर नहीं करते तो, मतलब यस में कितने परसेंट का ग्रोथ है, सिर्फ सिर्फ यस यस में पाँच परसेंट का, पर यस और नो को मिला लिया जाए तो कितने परसेंट का ग्रोथ होने वाला है, छह परसेंट। तो बताइए कॉस्ट ऑफ कैपिटल है पंद्रह परसेंट, ठीक है, तो वैल्यू ऑफ फर्म निकाल सकते हैं। हाँ सर, अगर यस अकेला काम करता तो वैल्यू ऑफ फर्म क्या आता, तो मेरे ख्याल से इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं हो। यस अकेला काम कर रहा है तो वैल्यू ऑफ फर्म आ रहा है two seven zero eight point nine. अगर मर्ज कर लिया जाए तो वैल्यू ऑफ फर्म कितना आ रहा है, ये five three zero eight point four seven. अब ध्यान से समझ रहा मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर मैं अकेला काम कर रहा हूँ तो भैया ये है वैल्यू, अगर मैं सामने वाली कंपनी को मिला लेता हूँ तो ये है वैल्यू। तो बता सकते हो मैं सामने वाली कंपनी को अगर खरीद, खरीदने का सोचूं तो मैक्सिमम कितना पैसा दे सकता हूँ, जितना मेरा वैल्यू इंक्रीज हो रहा है। दो हज़ार सात सौ आठ से पाँच हज़ार तीन सौ आठ हो गया, तो इन दोनों का डिफरेंस जो आएगा मैं सामने वाली कंपनी को पेमेंट कर सकता हूँ। ठीक है, आगे क्या लिखा हुआ है, हालाँकि compute the value of Yes limited before merger and after merger, तो ये जो निकालना था वो हमने निकाल लिया। Value of acquisition, value of acquisition का मतलब इन दोनों का डिफरेंस होना चाहिए। यस सर, इन दोनों का डिफरेंस ही तो होना चाहिए, दोनों का डिफरेंस वैल्यू ऑफ एक्विजिशन। अब दिक्कत यहां फंस रही है, क्या फंस रही है देखा, gain to share holder of Yes limited, Yes limited के शेयर होल्डर को कितने का गेन होगा। वैसे तो हम कैसे कैसे निकालते हैं सर, एमपीएस after merger minus MPS before merger. पर प्रॉब्लम क्या है मालूम है इस क्वेश्चन में? नंबर ऑफ शेयर्स नहीं पर ये बताया कि दोनों ही कंपनी में मर्जर से पहले एक बराबर के शेयर्स थे। अगर इसमें एक लाख रहे होंगे तो इसमें भी एक लाख। और स्वैप रेशियो कितना है? पॉइंट फाइव। इसका मतलब मर्जर के बाद नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे? मान लो इधर भी एक लाख, इधर भी एक लाख, और इन एक लाख के बदले में पॉइंट फाइव दिए, मतलब पचास हजार शेयर इश्यू किया। तो अगर मर्जर के बाद बोलूं तो एक लाख पचास हजार शेयर। पर ऐसा कुछ दिया नहीं है, ये इन्होंने बहुत सिंपल तरीके से यार मर्जर ये है टोटल वैल्यू मर्जर के बाद, उसमें से ये किसका है सर? इन दोनों का मिला के है। यस के शेयर होल्डर है या नो के शेयर होल्डर? उसमें से यस के शेयर होल्डर का वैल्यू क्या है, वैल्यू ऑफ फर्म निकाला सिना, उनका हिस्सा मर्जर के बाद, और मर्जर से पहले तो ऑलरेडी निकला हुआ है हमारा। तो ये जो आ रहा ना, ये आ रहा है गेन टू शेयर होल्डर। इसकी वजह क्या है? सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स नहीं दिया, इस वजह। हमने रेशो निकाला, उसमें हमने यस का, अ, यस का वैल्यू निकाली है मर्जर के बाद, उसमें से पहले का वैल्यू माइनस कर दिया, तो ये ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 44, और क्या दिखाई दे रहा है आपको? टी वाई के ट्वेंटी थ्री, टी वाई के ट्वेंटी थ्री मतलब सर अब तो आप सीधा सीधा, अ, मॉड्यूल के ही क्वेश्चन करवाने स्टार्ट कर दिए। हाँ जी, मैंने आपको क्या बोला, हर क्वेश्चन अलग है। पिछले पार्ट की अपेक्षा ये वाला पार्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एक क्वेश्चन आपको अलग दिखे। टाइम भी लगेगा, लग जाने दो, मैं तैयार हूँ, खत्म ही कर रहा हूँ तो थोड़ा ढंग से ख़त्म करो। क्वेश्चन नंबर 40 खत्म करने का मतलब रिवीजन क्लासेस अब खत्म, अब मुझसे उम्मीद मत करना, जितना देना था मैं दे दिया। चलो ठीक है sir. H limited agree to buy over, H limited किसको खरीदने का सोच रहा भाई? बी लिमिटेड। मतलब एच लिमिटेड हो गई सर परचेसिंग कंपनी और ये हो गई टारगेट कंपनी, सॉरी थोड़ा वीडियो बंद हुआ था, वेंडर कंपनी। एक अप्रैल 2012 को summarise balance sheet of H limited and B limited दे रखा। बैलेंस शीट में खास बात देखो, डेट नहीं है, डेट नहीं है तो नहीं, एसेट्स दे रखा है। H limited proposes to buy out B limited and the following information is provided to you. किस तरह से कैसे बाय करेंगे तो वो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। एक बार पढ़े क्या बोले, weighted average post tax maintainable profit, profit post tax sir FMP बोल दो, future maintainable profit, yes for the last 4 year average profit दिया 300 करोड़, किसका दे रखा है? एच लिमिटेड। इसका वेटेड एवरेज प्रॉफिट दे रखा है 300 करोड़ और इसका दिया है 10 करोड़। ठीक है, आगे बढ़े।
और जो कैपिटलाइजेशन रेट कितना है, आठ परसेंट, तो ठीक है सर वैल्यू निकाल सकते हैं हम लोग। फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट को कैपिटलाइजेशन रेट से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू ऑफ बिजनेस निकल जाएगा, और डेट तो है ही नहीं है, बस कंटिंजेंट लायबिलिटी है तीन सौ करोड़। सर कंटिंजेंट लायबिलिटी की एफएमपी से डिवाइड करने से कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एच लिमिटेड इश्यू सौ करोड़, वैसे फर्क पड़ सकता था, थोड़ा थोड़ा ना मैं ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है कि चलो घुस के पढ़ाता हूँ, कहाँ घुस के पढ़ाऊंगा भाई, टाइम ही नहीं है मेरे पास, तो टाइम ही टाइम है। एच लिमिटेड इश्यू कर रहा है सौ रुपए का share to the share holder B limited in term of exchange ratio. Exchange ratio कैसे निकलेगा, स्वैप रेशियो कैसे निकलेगा, ये इंपॉर्टेंट है। तो उन्होंने कहा कि आप swap ratio fair value basis पर निकाल लेना। या फेयर वैल्यू क्या होता है? तो उन्होंने कहा फेयर वैल्यू का मतलब हो गया इसके हिसाब से, इस क्वेश्चन के हिसाब से, बोले शेयर का वैल्यू निकालना सबसे पहले नेट एसेट बेसिस से, और स्वैप रेशियो निकालोगे तो उसको वेट दे देना वन, ठीक है। और अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड मतलब FMP divided by capitalisation rate, उसको वेट दे देना थ्री, उसके हिसाब से पहले फेयर वैल्यू निकालना और फेयर वैल्यू के हिसाब से फिर स्वैप रेशियो। तो सबसे पहले आपको नेट एसेट वैल्यू मेथड निकालना और earning capitalisation. Net asset method मुझे नहीं लगता कि आपको समझाने की जरूरत है। तेरह सौ और इसका एसेट ले लिया थर्टी वन पॉइंट फाइव, या ऐसे जोड़ लो तेरह सौ ये थर्टी वन पॉइंट फाइव ये, ठीक है। अगर इसमें आपको मजा नहीं आ रहा होगा, मैं जानता हूं, तो ऐसे एसेट्स माइनस लायबिलिटी के नाम से कंटिंजेंट लायबिलिटी है, वो माइनस किया तो नेट एसेट आ गया, divided by number of shares आपको पता है, तो ये वैल्यू पर शेयर आ गया, वैल्यू पर शेयर कौन सी मेथड से, नेट एसेट। अर्निंग कैपिटलाइजेशन में कुछ नहीं है, FMP divided by capitalisation rate किया तो वैल्यू ऑफ इक्विटी आ गया, divided by number of, sir value of debt आना चाहिए था बेटे, और ये आ गया वैल्यू। इसको वेट देना है वन, इसको वेट देना है थ्री, तो इससे क्या जाएगा, वेटेड एवरेज प्राइस आ जाएगा, जिसको हम फेयर वैल्यू दोनों का, तो दोनों का हमने फेयर वैल्यू निकाला। और स्वैप रेशो का फॉर्मूला ऊपर हमेशा वेंडर कंपनी, नीचे हमेशा परचेसिंग कंपनी, तो ये आ गया पॉइंट वन सेवन एट, यही उन्होंने मांगा था एक्सचेंज रेशो निकाल। क्वेश्चन अच्छा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, क्या ये भी आईसीएआई का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के ट्वेंटी सिक्स। वाओ, आज तो मजा आ गया। पढ़े? यस।
देखा, AB limited is planning to acquire and absorb the running business of X Y limited. Sir A B limited एक परचेसिंग कंपनी है जिसको किस, जो किसको खरीदने का सोच रही है, एक्स वाई लिमिटेड, ठीक है। The valuation is to be based on recommendation of merchant. बोल रहे हैं हम वैल्यूएशन वगैरह करेंगे और डिस्चार्ज किस रूप में करेंगे, बोले बदले में हम इक्विटी शेयर्स जब एब्जॉर्ब कर रहे हैं ना, जब हम खरीद रहे हैं, किसको खरीद रहे हो, एक्स वाई लिमिटेड को, तो ए बी लिमिटेड उसके बदले में क्या कैसे करेगी, बोले शेयर इश्यू करके हम खरीदेंगे। As on thirty first March the paid up capital A B limited का 80 लाख पेड अप कैपिटल है, 10 का एक है, ए बी लिमिटेड मतलब परचेसिंग और highest and lowest market quotation, A B limited जो परचेसिंग कंपनी है उसका हाईएस्ट प्राइस और लोएस्ट प्राइस बताया है। हाईएस्ट प्राइस 570, लोएस्ट प्राइस 430। और बोले जो हम श-, अ, अ, शेयर इश्यू करेंगे ना, वो इन दोनों का क्या करेंगे, एवरेज। अगर आप इन दोनों का एवरेज करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि एवरेज करने पे शेयर का प्राइस 570 और 430, तो एवरेज शायद 500 आएगा इन दोनों का। मतलब यार हम कहना क्या चाहता, कहना ये चाहता कि हम कंपनी को खरीदेंगे ना सर, तो जिस भी कंपनी को आप खरीद रहे हो, एक्स वाई को खरीद रहे हो, तो जो शेयर इश्यू करेंगे ना वो शेयर हम 500 के हिसाब से इश्यू करेंगे, ठीक है भाई। अब एक्स वाई लिमिटेड का उन्होंने बैलेंस शीट बताया, उनका शेयर कैपिटल दिया। शेयर कैपिटल में खास बात समझना, इस क्वेश्चन को करने का उद्देश्य बस इस, इतना ही है कि शेयर तो 30 लाख का है, लेकिन एक फुली पेड अप है और एक 10 में से 5 ही पेड अप है। इसका मतलब यार अगर मुझे शेयर इश्यू करना है तो इन दोनों को बराबर बराबर शेयर इश्यू नहीं कर सकता, क्योंकि भाई ये तो 20 लाख शेयर है फुली पेड है, और ये 10 लाख शेयर है लेकिन 5 रुपए ही पेड अप है। तो अगर मैं कहूं ये मेरे लिए नजरों में 10 लाख शेयर्स नहीं है, ये मेरी नजरों में 5 लाख शेयर्स है। आपने खूब किया होगा ये ईपीएस वाले टॉपिक में, खैर छोड़ो, और एसेट्स भी दे रखा है। अब यार एक्स वाई लिमिटेड का वैल्यू कैसे निकाले, सबसे इंपॉर्टेंट है वैल्यू कैसे निकाले। तो उन्होंने कहा कि यार वैल्यू ऐसे निकाल सकते हैं, इनका इन्होंने अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया है, और सुनो भैया टर्मिनल वैल्यू भी दे दिया है। वाह, टर्मिनल वैल्यू भी दी, तो इसका वैल्यू ऑफ बिजनेस निकाल सकते हैं हम कैश फ्लो के हिसाब से, डिस्काउंटिंग कैश फ्लो के हिसाब से। और बैंकर ने कहा कि देखो वैल्यू ऐसे निकाला जाएगा, आप क्या करना एवरेज कर देना। किसका एवरेज, बोले एक यूज करना डिस्काउंटिंग कैश फ्लो टेक्निक, 8% से डिस्काउंटिंग कर देना, फैक्टर दे दिया। और दूसरा कौन सी मेथड से निकालना, नेट एसेट्स मेथड से वैल्यू ऑफ बिजनेस निकालना, दोनों मेथड से। तो चलो सबसे पहला काम क्या करें सर, सबसे पहले वैल्यू ऑफ बिजनेस निकाले डिस्काउंटिंग कैश फ्लो टेक्निक से, और जो आ गया पाँच सौ नब्यानवे पॉइंट फोर जीरो। और नेट एसेट्स से सर 350, और लाइबिलिटी में कितना दिखाई दे रहा, ऐसा ऐसा ले लो यार, ये 350 आपको समझ में नहीं आएगा, ये 350 आ गया एसेट्स, इसमें से ये 100 माइनस कर, तो सर ये आ गया 250 और इसका एवरेज लेने के लिए बोला तो ये ले लिया एवरेज 521.2। और शेयर कितने में इश्यू कर रहे हैं? 500 रुपए में एवरेज प्राइस पे। क्या नंबर ऑफ शेयर्स निकल जाएगा? 84240 शेयर्स। अब उनका क्या कहना है इसके बाद, इसका बाद ये पूछा कि बताओ किस कितने कितने शेयर्स इश्यू करेंगे। तो सिंपल सी बात है, रेशियो बांटना पड़ेगा। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 25, तो फुल 25 मानना पड़ेगा, इक्विवेलेंट कर दिया मैंने। तो कितने शेयर, जितने भी शेयर इश्यू है 20 बाई 25, 5 बाई 25 के रेशियो में हम शेयर इश्यू। ये वाला ना, ये वाला इंपॉर्टेंट है अगर देखोगे, हालाँकि ये है नहीं है, ये सीए इंटर का है, पर ठीक है करने के लिए अच्छा। ओके सर, चले कि आगे? हाँ जी आगे चलते। ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, इससे बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से आप लोग परेशान बहुत ज़्यादा। ओके सर, एक बार देखिए क्या? हाँ देखेंगे पक्का। एग्जाम में आता है ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन या नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, और बच्चों को समझ में नहीं आता कि यार क्वेश्चन घूम कैसे रहा। सुनना ध्यान से, एग्जाम्पल के साथ समझाया हूँ, समझ ही लेते हैं। देखो ध्यान से, ए लिमिटेड के नंबर ऑफ शेयर है 1 लाख, एमपीएस है 80 रुपए, प्राइस अर्निंग रेशियो है 10, तो सर ईपीएस भी निकल सकता है और एमपीएस भी निकल सकता है, मार्केट वैल्यू भी निकल सकता है। अगर मार्केट वैल्यू की बात करो तो इन दोनों से मल्टीप्लाई कर दूँगी तो ये आ गया मार्केट वैल्यू। अब यार या तो कैश में पेमेंट कर सकते हो, मैं बी लिमिटेड को खरीद रहा हूँ, अगर मैं बी लिमिटेड को खरीद रहा हूँ तो या तो कैश डील हो सकता। कैश डील में हमने डिसाइड किया कि हम इनको 30 रुपया देंगे, एक एक शेयर पर हम 30 रुपया देंगे, किसको? बी लिमिटेड को। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है क्या actual, true cost of acquisition, ध्यान से समझना। जो सामने वाले को फायदा होगा वो मेरे लिए कॉस्ट है, सिंपल सी बात है ना। जो आपको फायदा वो मेरे लिए कॉस्ट, मैं अपने जेब कहीं बाहर से तो मिल नहीं रहा आपको, आपको जो एक्स्ट्रा मिल रहा ना, जो आपको फायदा है, जो आपका एनपीवी है, वो मेरे लिए कॉस्ट। सेम कॉन्सेप्ट है, बाकी और कुछ नहीं। तो कभी भी ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोलेगा किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, ए के लिमिट, तो आपको देखना पड़ेगा बी को कितने का फायदा। अब बी को फायदा कैसे निकालना है, यही बात मैंने यहां लिखा है। जो बी लिमिटेड को गेन होगा वो ए लिमिटेड के लिए ट्रू कॉस्ट होगा। अब गेन कैसे निकालेंगे, हम कहेंगे ए लिमिटेड को कितना दिया जा रहा है, उनके 40,000 शेयर है और 30 के हिसाब से दिया जा रहा है, मतलब उनको 12 लाख दिया जा रहा है, जबकि उनकी मार्केट वैल्यू कितनी है 8 लाख, तो उनको कितने का फायदा है 4 लाख, तो वो 4 लाख मेरे लिए ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो जाए। अगर कैश डील हो रही सर, अगर कोई सिनर्जी होता तो यहां प्लस हो जाता, फिर तो और भी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, सिनर्जी होता तो वो यहां प्लस हो जाता। वो अगले एग्जांपल में इसी के साथ समझा, यहां तक समझ में आ रहा है? कैश डील तो समझ में आ गया सर, आगे चले। यस, दूसरा स्टॉक डील, और स्टॉक डील में हमने डिसाइड किया कि हम स्वैप रेशियो देंगे point five is to one, point five is to one. अब हमें वैल्यू निकालना पड़ेगा, और वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं? वैल्यू दो तरीके से निकाल सकते हैं पोस्ट मर्जर। सर ये वैल्यू, दोनों वैल्यू को जोड़ देंगे और अगर कोई प्लस सिनर्जी है तो वो ऐड कर देंगे। एक ये तरीका हो गया, सुनना ध्यान से। अब जैसी इंफॉर्मेशन देगी उस तरह से वैल्यू बिजनेस निकाला जाएगा आफ्टर मर्जर। पहला इन दोनों को जोड़ दीजिए और अगर कोई सिनर्जी है तो उसको ऐड कर दीजिए। ये दूसरा तरीका है। यार ये सब दिया तो एक काम करते पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालते हैं। तो पोस्ट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चाहिए मुझे कंबाइन, सर वो निकल जाएगा कि निकल जाएगा? आठ, आठ लाख रुपए तो ये हो गया, और बीस डिवाइडेड बाय छः इंटू चालीस हज़ार और तेरह लाख तैंतीस हज़ार या एक लाख तैंतीस हज़ार क्या है वो देख लेना। तो मैंने क्या निकाला, पोस्ट मर्जर ईपीएस और प्राइस अर्निंग रेशो को एड इंटू कर दिया तो पोस्ट मर्जर एमपीएस निकल गया। यहाँ तक ठीक है। ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालना है तो हमें क्या सोचना पड़ेगा, हमें ये सोचना पड़ेगा कि सामने वाली को क्या, कंपनी को क्या फायदा, तो सामने वाली कंपनी का मर्जर के बाद क्या वैल्यू है। कंपनी का वैल्यू निकाल रहा हूं मैं मर्जर के बाद। सर उनके बीस हजार शेयर्स हो जाएंगे मर्जर के बाद, अभी कितने हैं चालीस, तो आ, कितने हो जाएंगे बीस हजार शेयर्स, और प्राइस कितना हो गया seventy seven point eight zero. तो सर मर्जर के बाद सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर की वैल्यू ये हो जाएगी। अब पहले ये थी तो ये उनको फायदा हो रहा है, अगर ये उनको फायदा हो रहा तो वो मेरे लिए क्या आ जाएगा, cost of acquisition. Cost of acquisition बोलेगा, नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोलेगा, ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोलेगा, एक ही बात। पर अधिकतर ऐसे नहीं निकाला ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में, जब भी स्टॉक का डील हो रहा है तो वो आपको दोनों कंपनी का वैल्यू दे देता है और साथ में सिनर्जी दे देता है, तो इन तीनों को ऐड कर दोगे और यहां लिख दो, यहां नहीं गलत हो गया क्या, यहां लिख दोगे, यहां, यहां जाएगा वैल्यू और फिर शेयर रेशियो में बांट देंगे। क्वेश्चन देखिए क्या, हाँ एक आध क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 49, और क्या दिखाई दे रहा है, टी वाई के टू, टी वाई के टू, देखिए अजीब सा नाम है, एलरॉन लिमिटेड, ठीक है। किसको खरीदने का सोच रहे हैं सर, डूम लिमिटेड। रेलिवेंट डिटेल मतलब सर ये है परचेसिंग कंपनी, है टारगेट कंपनी या वेंडर कंपनी। मार्केट प्राइस दे रखा है, नंबर ऑफ शेयर्स दे रखा है और यहाँ सिनर्जी दे रखा है। ये तो चाहिए था मुझको, ऐसा वाला क्वेश्चन करो। एक्सचेंज रेशियो दे रखा point five, cost of merger निकालना या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालना। आ, कहीं कैश डील की बात नहीं लिखी। सबसे पहले value of business after merger निकालते। सर कैसे निकालेंगे, मैंने कहा क्या इसका वैल्यू हमको मालूम है, यस सर। क्या इसका वैल्यू मालूम है, यस सर। और उसमें क्या ऐड कर देंगे, सिनर्जी, तो ये आ गए 1450 लाख। ये कब का आया, दोनों का मिलाकर value of business after merger.
अब देखेंगे नो लिमिटेड, नो लिमिटेड नहीं यार, डूम लिमिटेड के को कितना फायदा, जो उसको फायदा वो मेरे लिए कॉस्ट ऑफ मर्जर या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। स्टार्ट करते हैं। टोटल है 1450 लाख, हाँ बोलो, हाँ, उसमें से टोटल नंबर ऑफ शेयर्स 20 लाख ये है और शेयर रेशियो मतलब सर 25 लाख हो गया, और सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर तो 5 लाख हो गए, तो सर उसका वैल्यू हो गया 290 लाख, जबकि मर्जर से पहले वैल्यू कितना था 250 लाख, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आ गया 40 लाख। ये ध्यान रखना, ये टोटल नंबर ऑफ शेयर्स और वो उस कंपनी के जिसको मैं खरीद रहा हूं उसके number of shares after merger, ठीक है, बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 45, और क्या ये भी क्वेश्चन हमारे मॉड्यूल का है? यस, टी वाई के 25। मैंने तो पहले ही बोला था ये वाला पार्ट मर्जर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बड़े देखो, एक कंपनी है जिसका नाम है ए एफ सी लिमिटेड, जो किसको खरीदने का सोच रही है? PCD limited. ये क्वेश्चन की डिमांड ज़्यादा आई थी बच्चों की कि यार सर प्लीज़ ये क्वेश्चन आप करवा देना। क्वेश्चन में कुछ खास बात नहीं, पर फिर भी देख लो। एएफसी और किसको एक्वायर करने का सोच रहा है? बीसीडी। एएफसी के नंबर ऑफ शेयर्स कितने? 10 लाख, और बीसीडी के 5 लाख। तो मैंने यहाँ लिख लिया भैया 10 लाख और 5 लाख। मुझे लिखने में ज़्यादा मजा आता, क्वेश्चन करते समय ऐसा पैराग्राफ दिया ना तो लिखो। आगे लिखा calculate the increase in total value of BCD. BCD की जो वैल्यू है ना, वो पूछ रहा बताओ वैल्यू कितने से इंक्रीज हो रही है from the acquisition on the basis of following condition. ये वाली बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे क्वेश्चन में लगने वाला है, तो प्लीज़ ध्यान से समझना मेरी बात। बीसीडी में अभी कितने का ग्रोथ रेट है सर? 7%, ठीक है। और ग्रोथ रेट अगर वो एएफसी खरीद लेता है तो ग्रोथ रेट जो 7% था उसकी जगह कितना परसेंट हो जाएगा? 8%। सवाल ये है कि सामने वाली कंपनी को खरीदता हूं मैं, मैं हूं एएफसी, अगर मैं बीसीडी को खरीदता हूं कि तो सिनर्जी है कि नहीं है? है सर, है 100%, क्योंकि ग्रोथ रेट अब भी कितना है बीसीडी में? 7। जब उसको मैं टेक ओवर कर दूंगा तो उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी, 8% ग्रोथ रेट हो गया ना। अभी मार्केट प्राइस एएफसी का कितना है? 100, और बीसीडी का कितना है? 20 मार्केट प्राइस, और एक्सपेक्टेड डिविडेंड कितना है? 0.6। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट है सिनर्जी। तो ग्रोथ रेट है 7%, अगर वो 8% हो जाएगा तो वैल्यू तो बढ़ेगी। तो बताओ कैसे वैल्यू बढ़ेगी? तो देखो इसको किस तरह से निकाला जाता है, प्लीज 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 ध्यान देना इसको।
मैंने कहा भैया अभी डिविडेंड कितना दिया जा रहा है, साठ पैसा, क्या ये डी वन है? बोलो हाँ, हाँ सर ये, इसमें कोई शक की बात नहीं, डी वन है। अब मैंने कैसे किया, ध्यान से सिनर्जी निकालना है, सिनर्जी कैसे किया सर? के ई निकालने का फॉर्मूला होता है D one P zero plus G. हाँ, तो प्रॉब्लम क्या है कि मैं निकालना चाहता हूँ पी जीरो एक्चुअल में मर्जर के बाद, सुनना ध्यान से, मुझे बी सी डी का पी जीरो निकालना है। अगर मैं बी सी डी का पी जीरो निकालता हूं तो मुझे चाहिए D one divided by K E minus G. Sir D one तो मालूम है, जी भी मालूम है, जी कितना लेना, आठ परसेंट लेना, सर के ई नहीं मालूम ना यार, यही एक समस्या है। तभी तो मैं वैल्यू निकाल पाऊंगा मर्जर के बाद, सिनर्जी निकाल पाऊंगा। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले के ई निकाला, मैंने नहीं किया, आई सी ए आई ने किया। और के ई कैसे निकाला, क्या डी वन मालूम है, सॉरी क्या डी वन मालूम है, यस। क्या पी जीरो भी मालूम है, यस। क्या ग्रोथ रेट भी पहले वाला मालूम है, यस। तो पहले वाले को लेकर जब मैंने के ई निकाला तो के ई कितना आ गया, दस परसेंट। और उस दस परसेंट को मैंने यहां यूज किया, लेकिन इस बार ग्रोथ रेट कितना है, आठ परसेंट। और कॉन्सेप्चुअल आपको पता है डी वन में कभी चेंज नहीं होता, आठ परसेंट। उसके हिसाब से वैल्यू कितना निकला, तीस रुपए। This is synergy. Synergy ने तीस रुपए हो गया वैल्यू। अब पहले कितना था, बीस, तो बोलो कितना बढ़ गया, दस रुपए। और दस रुपए को ही आप वैल्यू ऑफ सिनर्जी बोलते हैं। दस रुपए को ही मैं बोल सकता हूं increase in total value of BCD. दस इंटू पांच लाख शेयर, तो आंसर कितना आएगा, पचास लाख। सर ये क्वेश्चन तो रटे जैसा लग रहा है, हाँ ऑप्शन नहीं है, इसको मैं और यहां नहीं एक्सप्लेन कर सकता ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना, कैसे काम होगा। काम ऐसे होगा कि सबसे पहले आपको के ई निकालना पड़ेगा, क्योंकि ग्रोथ रेट पहले सात था अब आठ हो गया, तो के ई निकालना पड़ेगा और उस के ई का यूज यहाँ पी जीरो निकालना पड़ेगा, जो कि ग्रोथ ज़्यादा है तो पक्का बढ़ के ही आएगा, और जितना बढ़ा है उसी को आप वैल्यू ऑफ सिनर्जी बोलते हैं, या उसी को आप बोलते हैं ट्रू वैल्यू ऑफ सिनर्जी के अलावा मैंने क्या नाम दिया था, increase in value of BCD. BCD की वैल्यू कितने से इंक्रीज हो रही है, पचास लाख। ओके चलिए आगे। Point number two, on the basis of aforesaid condition, calculate the gain or loss to the shareholder of both the company. दोनों कंपनी के शेयर होल्डर को गेन या लॉस निकालना। If AFC Limited were to offer one of its share for every four share of BCD, मतलब इस बार स्वैप रेशो दिया है चार के बदले में एक, मतलब वन बाई फोर, चार के बदले में या पॉइंट टू फाइव। पहले एक काम करते हैं, और क्या बोला है, गेन या लॉस, तैयार हो या सर पहले एक काम करते हैं सर, पहले number of shares to be issued निकाले थे। सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? पाँच लाख, पाँच लाख इंटू वन बाई फोर, तो sir total number of shares कितना होगा? एक लाख पच्चीस हजार। हम एक लाख पच्चीस हजार शेयर इश्यू कर, और हमारी कंपनी में ऑलरेडी नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? दस लाख, तो सर टोटल मिलाकर नंबर ऑफ शेयर्स कितना हो गया? ग्यारह लाख पच्चीस हजार। अब वैल्यू ऑफ बिजनेस निकालते हैं आफ्टर मर्जर। सिनर्जी मालूम है? यस। तो वैल्यू ऑफ बिजनेस कैसे निकालेंगे? मैंने कहा पूरे इसमें ऐसे निकाला है कि एएफसी का पहले वैल्यू कितना था सर? दस लाख इंटू सौ, एक हजार लाख। बीसीडी का पहले वैल्यू कितना था सर? पाँच लाख इंटू बीस, तो एक हजार लाख, सौ लाख सॉरी। और वैल्यू ऑफ सिनर्जी कितना? पचास लाख। ये कहाँ से आया? ये मैंने आपको बताया, वैल्यू बढ़ी ना भाई मर्जर के बाद, तो टोटल वैल्यू ऑफ बिजनेस कितना आ गया? ग्यारह सौ पचास lakh divided by number of shares eleven point two five, तो एमपीएस आ गया आफ्टर मर्जर एक सौ दो रुपया बाईस पैसे। ठीक है, मर्जर से पहले प्राइस कितना था एएफसी का? सौ, मर्जर के बाद एक सौ दो रुपया बाईस पैसे, तो बोलो यहाँ गेन कितना हो गया? टू पॉइंट। यहाँ मर्जर से पहले बीसीडी का वैल्यू कितना था? बीस, और यहाँ हो गया इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा तो five point two two five, five point five five. ये क्वेश्चन है जिसमें आईसीएआई ने और एक तरीके से कर रखा है, इक्विवेलेंट और एक तरीके से। बोले यार इक्विवेलेंट हम ऐसे नहीं कर सकते क्या? ये एक सौ दो रुपए बाईस पैसे अगर मैं बीसीडी की बात करूं तो इनके लिए चार शेयर सेक्रीफाइस हो रहा है, मानते हो? तो उन्होंने कहा बीस इंटू चार या अस्सी लिख दो। अभी भी इक्विवेलेंट है, अभी भी इक्विवेलेंट है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आईसीएआई ने इस क्वेश्चन में ऐसे कर रखा, बाकी सारे क्वेश्चन में इक्विवेलेंट ऐसे ही निकालता, कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर उतना ही आएगा, बस डिफरेंस यहाँ चार शेयर का डिफरेंस आ जाएगा, यहाँ एक शेयर का डिफरेंस आ रहा है। मैं तो ऐसे ही करूंगा, मुझे अगर जो बच्चे याद कर सकते वो ऐसे कर लेना, इस बार इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन में ऐसे कर। ठीक है सर, आगे चले क्या सर? हाँ जी बिल्कुल चलेंगे, ये भी पॉइंट हो चुका है कि और कुछ है क्या? हे भगवान। और पॉइंट नंबर थ्री पढ़े, calculate the gain to the shareholder of both the company अगर एएफसी स्टॉक डील नहीं कर रही। बोले भैया हम एक काम करते एक एक शेयर पर बाईस बाईस रुपए ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू दे देते हैं। सर बीसीडी की वैल्यू कितनी थी? बीस रुपए, और हम पैसे कितने दे रहे हैं? बाईस रुपए, तो उसको तो दो रुपए का गेन वैसे भी दिख रहा है। पर एएफसी की बात करेंगे, बाईस रुपए कैश दे देंगे, प्राइस अर्निंग रेशियो जो है वो चेंज नहीं होगा मर्जर के बाद। ईपीएस जो है, ईपीएस वो रहेगा आठ रुपए, एएफसी का ईपीएस आठ रुपए और बीसीडी का है दो रुपए पचास पैसे। ठीक है, हाँ, लेकिन जो कैश में पेमेंट करेंगे ना, अगर हम कैश में पेमेंट नहीं करते तो उस पर हम दस परसेंट कमा लेते अपॉर्चुनिटी कॉस्ट।
सबसे पहले ये देखो ना यार, अगर हम बीसीडी को खरीद लेते कितने का फायदा हो रहा है, क्योंकि कैश में खरीद रहे हो, तो बीसीडी से दो रुपया पचास पैसे कमा रहा है पाँच लाख शेयर्स पर, तो सर बारह लाख पचास हजार रुपए हम कमाएँगे आगे। ठीक है सर, ये दिया हुआ ये पॉइंट अलग है। पर सर ये जो हम उसको कैश में दे रहे हैं, कैश में कितना दे रहा है, पाँच लाख इंटू बाईस रुपया, उस पर हम दस परसेंट कमा सकते थे, अब नहीं कमाएँगे तो ये एक प्रकार का हमारे लिए लॉस है। तो हमारी अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना है, एक लाख पचास हजार। अगर हम बीसीडी को लेते हैं तो एक्स्ट्रा जो मिल रहा है ना इंक्रीमेंटल, वो एक लाख पचास हजार ही मिल रहा है। और हम खुद से कितना कमा रहे थे, दस लाख इंटू आठ, अस्सी लाख। तो अब मैं क्या निकाल रहा हूं, मैं निकाल रहा हूं पोस्ट मर्जर ईपीएस। देखो मैं कैसे निकाल रहा हूं, अस्सी लाख तो भैया हम ऐसे भी कमा रहे थे, अस्सी लाख कैसे आया, ये सर आठ रुपए, दस लाख इंटू आठ, और एक लाख पचास हजार ये, ये कर, कमा रहे हैं हम टोटल। और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दस लाख। याद रखना हम शेयर स्टॉक डील नहीं कर रहे, तो हमारे पास शेयर्स पहले जितने थे अभी भी उतने रहे। तो सर पोस्ट मर्जर ईपीएस आ गया एट पॉइंट वन टू, और इसको मल्टीप्लाई कर दिया प्राइस अर्निंग रेशियो से, तो आ गया एक सौ आठ पॉइंट एट से। प्राइस अर्निंग रेशियो कैसे निकाला, तो ये दिख रहा है सौ डिवाइडेड बाय आठ। सर ये सौ कहाँ से आया, सौ भैया इधर कहीं लिखा था ना यार, सौ एम पी एस। सर ये सौ, और ईपीएस कहाँ लिखा, ईपीएस ये लिखा है कितना, आठ। तो प्राइस अर्निंग रेशियो, इस प्राइस अर्निंग रेशियो को मैंने यहाँ यूज। तो बताओ एएफसी का मर्जर के बाद एमपीएस कितना, एक सौ आठ पॉइंट एट सेवन फाइव, पहले कितना था सौ, तो बोलो कितने का गेन हो रहा है एएफसी को, वन पॉइंट वन एट सेवन, और बीसीडी को दो रुपए का। हे भगवान, क्वेश्चन बहुत बड़ा था सर, हम्म, मैं जानता हूँ। आगे चले, क्वेश्चन नंबर वन, ये भी ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का क्वेश्चन है। True cost of acquisition question में बच्चे पता नहीं डरते हैं बहुत ज़्यादा। पढ़े कि सर? हाँ जी पढ़ते। देखा, Long limited is planning to acquire Tall limited. Sir ये हो गया परचेसिंग कंपनी, गया वेंडर कंपनी। ईपीएस दिया है, डीपीएस दिया है, दोनों एक्सपेक्टेड है, मतलब सर ये D one, number of shares दिया, करंट मार्केट प्राइस दिया, ठीक है। सामने वाली कंपनी की मार्केट वैल्यू आप निकाल, अब मर्जर से पहले, और बोल रहा है कि ग्रोथ रेट पहले था छः, पर हम एक्वायर करेंगे तो आठ, वैसी वाला क्वेश्चन है। सबसे पहले निकालना नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। अगर आप कैश डील करते हैं साठ रुपए पेमेंट करते, तो देखते सामने वाली कंपनी को कितने का फायदा, साठ रुपए का पेमेंट हो रहा है, नंबर ऑफ शेयर्स कितने, अठारह लाख, जबकि उसकी वैल्यू कितनी है ये, तो ये आ गया ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन।
अब क्या करेंगे, अब निकालेंगे सर अगर स्टॉक डील होता है तो स्टॉक डील का बताएगा कितने के बदले में कितने शेयर्स? हाँ सर बताएगा ना, उसके बिना कैसे हो। One share for Long Limited for every three shares, मतलब वन बाय थ्री, तीन के बदले में एक। तो सर इसको आप कैसे निकालेंगे? पहले हमको वैल्यू निकालना, कैसे निकालोगे? इसका वैल्यू प्लस इसका वैल्यू प्लस सिनर्जी, और सिनर्जी पहले छः परसेंट था, आठ परसेंट है, सिनर्जी निकालना मैंने आपको सिखाया है। आओ पहले काम करें। तो सबसे पहले मैंने के ई निकाला। के ई कैसे निकाला पता है? Three by fifty plus growth कितना है, थ्री बाई फिफ्टी, ये क्या निकला सर? ये निकलेगा, ठीक है। और ग्रोथ कितना, छः छः परसेंट के हिसाब से पहले क्या निकाला, के ई, और इस के ई को मैंने यहाँ यूज किया तो ये आ गया पी जीरो सेवेंटी फाइव, और पहले कितना था फिफ्टी इंटू अठारह लाख, तो ये आ गया सिनर्जी, और इसको मैंने यहाँ ऐड कर दिया तो ये आ गया मार्केट वैल्यू ऑफ फर्म, दोनों का मिलाकर। अब मैं क्या देख रहा हूँ, मुझे निकालना कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। मैं ये देखूँगा कि इसमें सामने वाली कंपनी का कितना फायदा, तो 6750 लाख डिवाइडेड बाय 36, 36 कैसे आया भाई? आ, sir number of shares one by three है, मतलब 6 लाख शेयर इश्यू हो रहा है, तो दोनों का मिलाकर 36 लाख। 36 लाख तो 6 लाख शेयर का कितना आ गया 1125, और पहले का वैल्यू कितना है 9 लाख, 900 लाख, तो ये आ गया true cost of acquisition. Question number 51, ये एग्जाम का क्वेश्चन नहीं था पर था इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन नंबर 51, ये अजीब सा क्वेश्चन है और ये है टी वाई के फोर, टी वाई के लिखा P limited is considering take over of R limited by exchange of 4 new shares in P limited. ये क्वेश्चन आपको याद करना पड़ेगा, ये क्वेश्चन थोड़ा अजीब सा। Okay, 4 new shares of P limited for every 5 share in R limited, मतलब सर फोर बाई फाइव हो गए। प्रॉफिट बिफोर टैक्स दिया है और टैक्स का रेट है 30%, तो इससे मैंने प्रॉफिट आफ्टर टैक्स नहीं, नंबर ऑफ शेयर्स दिया है तो इससे मैंने ईपीएस निकाला, टी वाई के 14 है, और प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है तो इससे मैंने एमपीएस निकाला। यहाँ तक कोई दिक्कत है कि सर यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, आपने तो वही निकाला जो बोला। और मार्केट वैल्यू भी मैंने निकाल लिया, और मार्केट वैल्यू कैसे निकाला होगा, क्योंकि एमपीएस मालूम है और क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है, तो मैंने दोनों कंपनी का मार्केट वैल्यू और दोनों को मर्ज किया तो 211.05 आ गया। इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं होनी।
Market value of both the firm बोला, market value of both the firm निकल गया, तो पॉइंट नंबर वन में कोई दिक्कत नहीं। ये value of original share holders क्या है भाई, यही दिक्कत है। Value of original share holders मतलब अब हद हो गई। ओरिजिनल शेयर होल्डर्स मतलब मुझको समझ में नहीं आया, पर उन्होंने कहा नंबर ऑफ शेयर्स कितना है, बारह करोड़। बारह करोड़ कैसे आया होगा सर, फोर बाई फाइव का। अब उन्होंने वैल्यू वैसे निकाला मर्जर के बाद का वैल्यू, मतलब सर उन्होंने वही किया जो अभी तक हम कर रहे थे, value of P limited after merger और value of R limited after merger, और इसको उसने बोला value of original share holder जो अभी तक कर रहे थे आप। पर ये शब्दों से कैसे समझ में आएगा सर कि ये value of original share holder, कुछ नहीं किया उसने, मर्जर के बाद का वैल्यू नहीं। और पोस्ट मर्जर एमपीएस कैसे निकाला, तो वो तो आप सिंपल है निकाल सकते हो, कंबाइन अर्निंग किया होगा, अर्निंग कहाँ है भाई, अर्निंग अर्निंग, ये combine earning divided by number of shares किया तो ये आ गया ईपीएस, उसको बारह से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया सिक्स पॉइंट एमपीएस। अब दिक्कत नहीं है, दिक्कत बस इसी में थी कि ये उसके बाद क्या है, इम्पैक्ट पूछा तो इम्पैक्ट तो इजीली निकाल लोगे, ये तो कब से करते यार, इम्पैक्ट में कोई दिक्कत नहीं होनी। अच्छा question, question number fifty two repeat question है तो करने का मतलब ही नहीं है। ओके तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कर ही ले क्या एक बार, एग्जाम का क्वेश्चन है ना, हाँ चलो कर लेते हैं भाई, तो टेंशन खत्म। एग्जाम का क्वेश्चन है, देख ले कि एक बार, हाँ सर देख लेते हैं। लिखा ICL proposing to take over SVL, ICL है परचेसिंग कंपनी और इसको टेक ओवर करने का सोच रहा है SVL। ICL profit after tax जो ग्रो हो रहा है वो अठारह परसेंट से, सर आईसीएल जो है वो अठारह परसेंट से ग्रोथ हो रहा है और एसवीएल जो है वो पंद्रह परसेंट, ठीक है। वो तो कंपनी पे डिविडेंड रेगुलरली, बोले हम डिविडेंड देते हैं रेगुलरली, बहुत अच्छी बात है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दे रखा है जिसमें ये सब दिया हुआ और साथ में फिक्स एसेट्स दे रखा है, ठीक है, लैंड एंड बिल्डिंग वगैरह सब कुछ, और करंट एसेट्स दे रखा है, करंट लायबिलिटी, क्रेडिटर्स, ओवरड्राफ्ट वगैरह, और साथ में ही बाप रे बाप ये बड़ी सारी बड़ी बैलेंस शीट दे रखा ओके, और मार्केट प्राइस भी दे रखा दोनों कंपनी। आगे बढ़ू, लिखा ICL land and building are stated at current market price. ICL की बात बता रहा है, बोले इसके लैंड एंड बिल्डिंग जो दिखाई दे रही है ना वो करंट मार्केट प्राइस पे है। ठीक है भैया, ओके। और, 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 और जो एसवीएल का लैंड एंड बिल्डिंग है वो बोले तीन साल पहले का वैल्यू दिया है भैया, तीन साल पहले का वैल्यू दिया हुआ है, और बोले वो हर साल तीस परसेंट से बढ़ रहा है। तो ये जो लैंड एंड बिल्डिंग दिखाई दे रहा है एक सौ नब्बे लाख, वो सही नहीं है। <clears throat> इसमें हर साल ग्रोथ है कितने परसेंट का, तीस परसेंट का, वो वैल्यू सही करना पड़ेगा। और एसवीएल का जो ग्रोथ रेट है वो अठारह परसेंट होगा अगर मर्जर हो जाता है तो। अगर मर्जर हो जाता है तो ग्रोथ रेट कितना होगा, अठारह percent. ICL management want to determine the premium on the share over the current market price can be paid on the acquisition of SVL. Sir क्या पूछा है, क्या पूछा वो मैं समझ, अभी एसवीएल का शेयर का प्राइस क्या है आखिर, क्या है कि सर एसवीएल का शेयर का प्राइस है सेवेंटी फाइव। चलो एसवीएल को खरीदने का सोचते, ठीक है, ध्यान से समझना। तो खरीदने का सोचते हैं तो कैसे सोचेंगे, बोले वैल्यू कैसे निकालेंगे, बोले नेटवर्थ ले लेना। नेटवर्थ एसवीएल का नेटवर्थ कहाँ है भाई, net worth net worth net, sir ये दोनों मिलाकर नेटवर्थ होगा, देख लूं क्या, और एक सौ पचास, हाँ वही, ये आ गया नेटवर्थ कितना सेवन एटी। बोले नेटवर्थ ले लेना और एडजस्ट करना उसमें current value of land and building. Net worth जो निकला है उसमें एक सौ नब्बे लाख लैंड एंड बिल्डिंग का इंक्लूड है, बोले वो मत लेना, वो मत लेना, एक्चुअल वैल्यू लेना। ठीक है, एक सौ नब्बे इसमें से माइनस करना पड़ेगा और सही वाली वैल्यू ऐड करना। Plus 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 estimate average profit after tax ले लेना अगले पांच साल का, अगले पांच साल का, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल का एवरेज प्रॉफिट ले लेना। ठीक है, और फिर उसका वैल्यू निकालना। ठीक है भाई, निकाले। तो पहले उसने बोला नेटवर्थ ले लेना, ठीक है, पर इसमें एक सौ नब्बे तो जुड़ा है, बोले एक सौ नब्बे हटा देना और सही वाली वैल्यू ऐड कर देना। क्या तीस तीस परसेंट का ग्रो किया, एक सौ नब्बे माइनस कर दिया, तो जो डिफरेंस है वो इसमें ऐड कर दिया, तो ये आ गया क्या नेटवर्थ। अब क्या बोला इसके बाद, इसके बाद बोले कि अगले स-, पांच साल का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लेना। सर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है कितना, सुनना ध्यान से, अभी कितना है, अभी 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 है दो सौ पचास। तो बोले एक काम करो, बोले एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, अब ये 250, तो बोले इसको पंद्रह, पंद्रह परसेंट से बढ़ रहा है, तो ग्रोथ रेट वाला नहीं लेंगे कि मर्जर के बाद, मतलब मर्जर के बाद की बात ही नहीं है, अभी अभी की बात करो, अभी वैल्यू कितना है। अगर हम सेपरेट ही देखें तो बताओ क्या होगा। बोले पंद्रह परसेंट का ग्रोथ है प्रॉफिट में, बोले पंद्रह पंद्रह परसेंट पांच साल तक बढ़ाओ, पांच साल तक, इसमें पंद्रह परसेंट, फिर जो आया उसमें और पंद्रह परसेंट, और जो आया उसमें पंद्रह परसेंट, और जो आया उसमें पंद्रह परसेंट, और पंद्रह परसेंट, और फिर इसको डिवाइड किससे कर देना, पांच से। हालांकि ये क्या है, फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर दिया रहेगा तो सीधा मल्टीप्लाई कर सकते हैं, सीए इंटर का नॉलेज जरूरी है, फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर, इसमें से पंद्रह परसेंट का फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर दिया हुआ था और पंद्रह परसेंट के हिसाब से पांच साल का दिया हुआ था, सीधा मल्टीप्लाई कर दिया तो वो सब जोड़ के आ गया पांच साल का, पांच साल का ये जोड़ कर आ गया, टोटल आने वाले पांच साल का प्रॉफिट सब एग्रीगेट होकर आ गया, डिवाइडेड बाय फाइव किया तो ये आ गया एवरेज, ठीक। और इन दोनों को भले जोड़ देना, ये आएगा वैल्यू ऑफ बिजनेस, ठीक है, divided by number of shares कर देना। तो हमारे हिसाब से जो एसवीएल को खरीद सकते हैं हम एक सौ बारह रुपया देने को तैयार है, एक सौ बारह रुपया दे सकते हैं, और जबकि वैल्यू कितनी है पचहत्तर रुपए, तो कितना प्रीमियम दे सकते हो वो प्रीमियम पूछ रहा है, बस वही पूछ रहा था, बताइए प्रीमियम क्या है। प्रीमियम निकाल लिया और कितना आ गया forty nine point three three. बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन आया था सर इसमें अठारह परसेंट होना चाहिए। मेरा कहना कि क्यों अठारह परसेंट होना, हम कह रहे हैं कि अगर एसवीएल अकेला अकेला चले तो क्या होगा। दूसरा उन्होंने कौन सा बोला, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल, तो पहले डिविडेंड निकालेंगे हम लोग। सर डी जीरो है दस रुपए, डी जीरो कैसे निकलेगा, एक सौ पच्चीस रुपए डिविडेंड दिया है टोटल में, एक सौ पच्चीस लाख, यस सर टोटल में एक सौ पच्चीस लाख डिविडेंड दिया है, divided by number of shares किया तो डी जीरो आ गया, ओके। और ग्रोथ रेट कितना लिया पंद्रह परसेंट। यहाँ भी लोगों का कहना है सर अठारह क्यों नहीं ले रहे हो, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। मैं बोल रहा हूं अगर मर्जर नहीं करते तो, तो sir thirty point three three percent. अच्छा सिनर्जी यहां लिया है, वैल्यू ऑफ सिनर्जी निकालने के लिए, और अब मर्जर करने के बाद अब ग्रोथ रेट कितना हो जाएगा अठारह परसेंट। बात समझ में आना, वैसे ही निकाला जैसे पहले निकाल रहा था। पहले मैंने पंद्रह परसेंट के हिसाब से के ही निकाला और अब हम मर्ज कर लेते हैं तो अठारह परसेंट का ग्रोथ होगा तो ninety five point seven zero निकाला, और फिर मतलब हम ninety five point seven zero दे सकते एक शेयर पर, जबकि एक्चुअल प्राइस कितना पचहत्तर, तो बोलो प्रीमियम कितना दे सकते हैं twenty seven point six zero. बच्चों का बस इतना क्वेश्चन था कि अठारह ये वाला सही है सर, पर यहाँ भी अठारह परसेंट होना चाहिए, यहाँ भी अठारह परसेंट होना चाहिए, लेकिन सीधी सी बात है उन्होंने बोला है कि आपको इस हिसाब से वैल्यूएशन करना। इस पे थोड़ा सा डाउटफुल स्थिति कि पंद्रह परसेंट होना चाहिए कि अठारह परसेंट होना चाहिए, पर मैं फिर से बोलूँगा डिविडेंड ग्रोथ मॉडल अलग फॉर्मूला होता, अलग चीज होता है, और ये जो उसने बोला है वो अलग चीज है, इसमें हम उसका ग्रोथ यूज नहीं करेंगे, इसमें जो बोला है वो यूज करेंगे, ठीक है। डिविडेंड ग्रोथ मॉडल अलग चीज है, जैसे प्राइस एक होता है ना यार, एमपीएस निकालने का formula EPS into price earning ratio, तो ईपीएस कौन सा वाला लेते हैं सर? ईपीएस अभी वाला लेते हैं, उसमें एक्सपेक्टेड नहीं लेते। और एक है dividend yield, sir dividend yield का फॉर्मूला क्या है? Dividend divided by market price, तो इसमें डी वन थोड़ी नहीं लेते, डी वन सिर्फ डिविडेंड ग्रोथ में लेते, इसमें तो अभी का डिविडेंड लेते हैं। सर मुझे बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं देना, ऐसे ही करना पड़ेगा। आगे चलो, क्वेश्चन नंबर 48, 48 देखिए, 48 और 40 और 49, 47 एक जैसा क्वेश्चन है, हालाँकि 47 है टी वाई के 30, 47 जो है ना टी वाई के 30 है। इसको मैंने होमवर्क दे दिया था, इसका मतलब मैं जो करवाऊंगा वो करवाऊंगा क्वेश्चन नंबर 48। तो अगर मैं कहूँ ये टी वाई के 30 है तो भी चल जाए। इसका नाम है रोली लिमिटेड, जो किसको खरीदने का सोच रहा है, पोली लिमिटेड, और ये बैलेंस शीट दिया हो, ठीक है। देखा shareholder of Poly Limited will get one share of Roli Limited, current price market price है 20 फॉर एवरी 2 शेयर्स, मतलब इस कंपनी को खरीद रहे हैं ये पॉली लिमिटेड का मतलब सर ये वेंडर कंपनी का बैलेंस शीट है, और उसमें बोला है हर एक शेयर इश्यू होगा 2 के बदले में, और शेयर का प्राइस कितना है 20, मतलब सर, अ, कितने नंबर ऑफ शेयर्स है, 1 लाख शेयर्स है सर, 1 लाख शेयर्स है, तो 1 लाख की जगह हम 50,000 शेयर इश्यू करेंगे, और कितने के हिसाब से, 20 के हिसाब। एक्सटर्नल लायबिलिटी जो दिखाई दे रही है, मतलब ये, उसको हम 20,000 रुपए डिस्काउंट पे सेटल कर देंगे, मतलब इसके लिए हम 3 लाख रुपए अलग देंगे। डेटर्स और इन्वेंट्री से हमें 2 लाख रुपए मिल जाएंगे, डेटर्स और इन्वेंट्री से हमें 2 लाख रुपए मिल जाएंगे, और कैश का तो मिल ही जाएगा आज के आज में, ठीक है। एक्चुअली ये कोई कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट कुछ नहीं है। एक्चुअली क्वेश्चन ये बताना चाहता है कि भैया हम कंपनी खरीद रहे हैं, कंपनी खरीदने की बस वजह एक ही है कि हमको प्लांट एंड मशीनरी को यूज करना है, बस और कुछ नहीं, बाकी सब सेटलमेंट कर देंगे। हमें प्लांट एंड मशीनरी का मतलब है और उसी को हम आगे चलाएंगे, और आगे चला के हर साल 4 लाख रुपए मिलेगा, और ठीक 6 साल बाद हम प्लांट एंड मशीनरी को बेच देंगे, और कितने में बेच देंगे, 1,50,000। डिस्काउंटिंग रेट है 14%। तो हमें बताना है कि प्लांट एंड मशीनरी खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, सीधी सी बात है। हालांकि वो बोल रहा है बिजनेस खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना। तो सबसे पहले पीसी निकालना पड़ेगा, परचेस कंसिडरेशन, ठीक। और परचेस कंसिडरेशन में एक तो हमने शेयर्स दिया, साथ में हमने एक्सटर्नल लायबिलिटी का तीन लाख दिया। पैसा हमारे पास से कितना जा रहा आज? सर आज डिबेंचर का भी पेमेंट करेंगे, पर आज हमें डेटर्स और स्टॉक से पैसा मिल जाएगा और आज हमारे पास कैश भी रहेगा। तो टोटल अगर देखा जाए मुख्य रूप से प्लांट एंड मशीनरी के लिए हमने तेरह लाख अस्सी हजार दिया और प्लांट एंड मशीनरी को यूज करके फ्यूचर में हमारे पास इतना आएगा, इतना आएगा, इतना आज गया, प्रेजेंट वैल्यू हो गया, तो ये एनपीवी है और एनपीवी पॉजिटिव है तो हमको प्रपोजल एक्सेप्ट कर। एग्जाम में आया था जनवरी दो हज़ार, सेम क्वेश्चन ये भी है, तो मेरे ख्याल से ये आपसे हो जाएगा। That's it. अब आगे चलते हैं। सर ये क्वेश्चन कौन सा है बता देता हूँ, क्वेश्चन कौन सा, अब फिफ्टी सिक्स, तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं। हाँ जी आगे चले। यस, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है और एग्जाम में आया हुआ था मई दो हज़ार उन्नीस। ये भी लगभग याद करने वाला क्वेश्चन, अगर इसको देखोगे क्या दिया है, ठीक है, आर लिमिटेड और S limited operating in same industry, ठीक है। R limited management is interested, R limited हो गई परचेसिंग और टारगेट कंपनी हो गई एस लिमिटेड जिसको हमको एक्वायर करना, ठीक है। Due to its excess plant capacity, जिसको एक्वायर करना एस लिमिटेड के शेयर का प्राइस करंट मार्केट प्राइस है तीन रुपये बीस पैसे। इसके अलावा बैलेंस शीट दिया हुआ है एस लिमिटेड का, ओके। इसके अलावा और भी इंफॉर्मेशन है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, रेसिडुअल कैश फ्लो दे रखा है और रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न दे रखा है आर लिमिटेड का, एस लिमिटेड का और मर्ज्ड एंटिटी का, ठीक है। सबसे पहले मांगा है minimum price per share of S limited should accept from R limited. S limited minimum price, अगर मेरी नजरों से देखो तो मिनिमम प्राइस तीन रुपया बीस पैसे हुआ कि कम से कम एस लिमिटेड बोलेंगे तीन रुपये बीस पैसे से कम में तो हम, उससे कम में तो बात ही नहीं बनेगी तीन रुपये बीस पैसे, क्योंकि यार मार्केट में क्या भाव चल रहा है तीन रुपये बीस पैसे, या तो आप तीन रुपये बीस पैसे दो नहीं तो हम मार्केट में बेच देंगे। तो मेरी मिनिमम प्राइस मेरे हिसाब से तो तीन रुपये बीस पैसे होना चाहिए। उन्होंने सबसे पहले लिखा करंट एमपीएस तीन रुपये बीस पैसे और इसको बोला फ्लोर वैल्यू, ठीक। फिर उन्होंने कहा हम बुक वैल्यू पर शेयर निकालेंगे, और बुक वैल्यू पर शेयर कैसे निकाला होगा ये आपको सिंपल सी बात है, इन दोनों को ऐड किया जिसको आप नेट एसेट वैल्यू बोल सकते, divided by number of shares किया तो बुक वैल्यू पर शेयर निकला।
ठीक। और उसके अलावा एस लिमिटेड का जो रेसिडुअल कैश फ्लो है उसके हिसाब से उन्होंने वैल्यू पर शेयर, ठीक है, ये किसके हिसाब से, कैश फ्लो। अब मिनिमम प्राइस मेरे हिसाब से तीन रुपए बीस पैसे होना चाहिए फ्लोर बोल ले, वो फ्लोर वैल्यू हमारे लिए इरेलीवेंट है, क्योंकि यार कम से कम पांच रुपए नेट एसेट वैल्यू, आज भी अगर एसेट्स को बेचोगे तो पांच रुपए मिलेगा ही मिलेगा। तो उन्होंने कहा मिनिमम प्राइस पांच रुपए, हालांकि मैं इससे खुश नहीं हूं, पर मैंने कहा ना ये याद करना, ठीक, okay. Maximum price per share of R limited, ये सही है। आर लिमिटेड मैक्सिमम कितना दे सकता है, तो बिल्कुल सिंपल सी बात है भाई, आर लिमिटेड अकेले अकेले काम कर रहा था इतना, मिला के काम कर रहा है तो इतना, तो जो भी डिफरेंस है मैक्सिमम उतना दे सकते हैं, ये तो कोई दिक्कत की बात नहीं, ये तो आपका है। अकेले अकेले काम कर रहा है तो इतना, मर्ज कर लिया तो इतना, तो जो भी डिफरेंस है वो वैल्यू ऑफ कंपनी हो गई सामने वाली की, divided by number of shares, तो ये आ गया दस रुपये इकतीस। पहले पॉइंट से कुछ नहीं, दूसरा पॉइंट लॉजिकल था। ओके, आगे चले sir. Yes, question number forty one, और ये क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है, यस टी वाई के फिफ्टी। पढ़े, बोले दो कंपनी है, हालांकि ये क्वेश्चन ना कॉन्सेप्चुअल है, पर आईसीएआई ने आधा अधूरा ही पूछा, कॉन्सेप्चुअल है अगर देखा जाए तो, पर फिर भी बोले सिंपल लिमिटेड और डिम्पल लिमिटेड दो कंपनी है और दोनों मर्ज होना, और इसके अलावा उन कंपनी का डेट और इक्विटी स्ट्रक्चर दे रखा है, हाई ग्रोथ है, मीडियम ग्रोथ है, स्लो ग्रोथ है, तो उस हिसाब से इन कंपनी की वैल्यू क्या हो सकती है, टोटल वैल्यू। सिंपल लिमिटेड की बात करना, अगर हाई ग्रोथ है तो 820 लाख वैल्यू हो सकती है, मीडियम ग्रोथ है तो 550 लाख हो सकती है, और स्लो ग्रोथ है तो 410 lakh. Sir value of company मतलब इसमें डेट और इक्विटी दोनों होता है, ठीक है। डिम्पल लिमिटेड में पैंसठ लाख का डेट है और सिंपल लिमिटेड में 460 लाख का डेट है। अब वो क्या समझाने की कोशिश करना, इस क्वेश्चन में समझने की कोशिश करना। अगर 820 लाख टोटल वैल्यू है किसका, सिंपल का, डेट और इक्विटी, उसमें से 460 डेट है तो बचा हुआ इक्विटी। अगर 550 लाख है तो 550 में 460 तो डेट को जाएगा, तो बचा हुआ किसको, इक्विटी को। जो मुश्किल बात है वो ये बात है, ये समझनी है आपको, ये इंपॉर्टेंट है। 410, अगर टोटल वैल्यू 410 है तो डेट वाले को आप 460 दे ही नहीं सकते। सर हम इक्विटी से बुलवा लगे, बेटे इक्विटी का लिमिटेड लायबिलिटी है, It means वो क्या कहना चाहता है, वो ये कहना चाहता है कि 410 लाख रुपए टोटल वैल्यू है, तो ये 410 लाख डेट वालों को मिल जाएगा, इक्विटी वालों का वैल्यू जीरो होगा, नेगेटिव हो नहीं सकता। तो अगर कंपनी की वैल्यू कम है तो वो जो भुगतना पड़ेगा वो डेट वालों को भुगतना पड़ेगा। लेकिन अगर इनको मर्ज कर दिया जाए, मर्ज कर दिया जाए तो उसकी वजह से डेट को फायदा हो जाएगा। वो ये बताने की कोशिश कर रहा था क्वेश्चन, क्यों, क्योंकि कंपनी की ये स्थिति भी हो सकती है कि डेट वाले को पेमेंट ना कर पाए, लेकिन क्योंकि यहाँ बहुत अच्छा वैल्यू है पर इसके साथ मर्ज हो जाएँगे तो डेट वाले को फायदा हो जाएगा। बस वो यही समझाने की कोशिश कर रहा था, हालाँकि उन्होंने कुछ और ही पूछा। क्वेश्चन में क्या पूछा है, expected value debt, expected value of debt समझ रहे हो? यस सर। यहाँ डेट का वैल्यू होगा प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई, यहाँ डेट का वैल्यू होगा प्रोबेबिलिटी से, यहाँ डेट का जो वैल्यू होगा वो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई, और एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ इक्विटी। तो पहले सिंपल लिमिटेड का देखिए क्या, अब देखो मैंने कैसे किया। आ, तीन टाइप का सिनारियो हो सकता है, high medium slow, low growth. Value of firm को मालूम है, इसमें से वैल्यू ऑफ डेट माइनस करना, पर याद रखना लास्ट वाले में 460 माइनस नहीं कर सकते, 410 माइनस हो, ठीक, और बचा हुआ वैल्यू ऑफ इक्विटी है। अब एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ डेट निकल सकता है, this into probability से मल्टीप्लाई कर दोगे तो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ डेट आ जाएगा, और ऐसे ही एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ इक्विटी। और इसमें ज़्यादा तामझाम नहीं है, इसमें नेगेटिव वाली बात ही नहीं आ रही, तो फिर एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ डेट आ गया, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ इक्विटी आ गया, और इसी को उन्होंने लिख दिया। अगर हम मर्ज करते हैं तो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना आएगा, इक्विटी का इतना, सिंपल का इतना, डिम्पल का इतना, और एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ डेट कितना आएगा, सिंपल का इतना, डिम्पल का इतना। तो उसने मांगा भी था, मांगा क्या था एक्चुअल में, एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ डेट और इक्विटी बताना है, सेपरेटली भी बताना और मर्ज फर्म का भी बताना है। तो सेपरेटली बता दिया, ये क्वेश्चन को सुधारना चाहिए आईसी। मर्ज फर्म का जब बताएँगे तो मर्ज फर्म का कुछ और निकलेगा, पर खैर ऐसा इंस्टीट्यूट नहीं किया तो ऐसा मैंने कर। इस क्वेश्चन से भी मैं खुश। क्वेश्चन नंबर 28 मेरे ख्याल से बुक से भी देख लोगे तो हो जाएगा, एमटीपी में डला हुआ है, बुक से देख लेना, कुछ समझाने वाली बात नहीं। क्वेश्चन नंबर 28, हाँ, बिजनेस वैल्यूएशन में मिलेगा या मर्जर में मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 1 है एक्चुअली टी वाई के 1, ये लिखा नहीं है पर ये आईसीएआई का क्वेश्चन है। हमारी बुक में कहाँ डला, हमारी बुक में बिजनेस वैल्यूएशन में मिलेगा क्वेश्चन नंबर 28, ठीक है। हालाँकि आईसीएआई का क्वेश्चन है, मैं बार बार यही बात बोल रहा हूँ। ओके सर, देखिए क्या, यस।
देखा ABC company is considering, ABC कोई कंपनी है जो एक्स वाई जेड को खरीदना चाहती है और सर एक 1.5 करोड़ शेयर्स आउटस्टैंडिंग है। किसके भैया? Sir 1.5 crore outstanding, ABC company considering acquisition which has, मतलब इसमें 1.5 करोड़ शेयर्स, मार्केट प्राइस अभी 400 है, मतलब मिनिमम 400 रुपए मार्केट प्राइस, और एबीसी का कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 12% और एक्स वाई जेड का ये कैश फ्लो है, तो एक्स वाई जेड का वैल्यू डिस्काउंटेड कैश फ्लो के हिसाब से निकल ही सकता है और ये निकल गया है discounted cash flow. It means अगर हम एक्स वाई जेड को खरीद ले तो ये जो कैश फ्लो है इसका प्रेजेंट वैल्यू इतना, और अभी भाई साहब कितने का बिक सकता, अभी 400 रुपए का, तो मिनिमम 600 करोड़ तो इसका वैल्यू है, और अगर हम मैक्सिमम देना चाहेंगे तो 747.15 करोड़ से ज्यादा हम देंगे नहीं, इससे कम में वो मानेगा नहीं। तो वही बोला कि रेंज बताइए, और रेंज किसका बताना है, range of valuation, sir share price का बताना है कि टोटल वैल्यू का बताना, दोनों का बता देते हैं, divided by number of shares ही तो करना। तो मैंने वैल्यू ऑफ बिजनेस का रेंज मिनिमम इससे कम में वो मानेंगे नहीं, इससे ज़्यादा हम देंगे नहीं, और 1.5 से डिवाइड कर दिया तो पर शेयर भी मैंने रेंज बता दी। अच्छा क्वेश्चन है, छोटा सा सिंपल सा। क्वेश्चन नंबर 33 मैं नहीं करवाऊंगा, हालांकि ये सर AFM मॉड्यूल में है क्या, नहीं है, हमारी बुक में है क्या? हाँ, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन है, और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन ये इंटर में जितना किया है ना, सीरियसली बता रहा हूँ, आपसे बढ़ के मैं हो ही नहीं सकता, क्योंकि अकाउंटिंग में आप एक्सपर्ट। और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में एक रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट बनाते थे जिसमें आप बोलते थे यार कितना हमारे पास जमा हो जाएगा, इक्विटी शेयर कैपिटल से कितना सेक्रीफाइस करेंगे, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितना सेक्रीफाइस करेंगे, इंटरेस्ट, डिबेंचर होल्डर अपना इंटरेस्ट छोड़ देंगे, क्रेडिटर्स अपनी कुछ लाइबिलिटी छोड़ देंगे, और, अ, लैंड एंड बिल्डिंग में रिवैल्यूएशन हो जाएगा। और फिर उसका यूज, उसको, उसका यूज कैसे करते थे, जो रिकंस्ट्रक्शन अकाउंट में बैलेंस था प्लांट एंड मशीनरी के लिए, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स वगैरह के लिए, और जो बैलेंस बचता था इसको राइट ऑफ करने के बाद उसको हम कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देते और फिर एक रिवाइज्ड बैलेंस शीट बनाते थे। तो यही पूछा, एंट्री नहीं पूछकर बैलेंस शीट पूछा, बना लोगे अगर दिल करेगा तो कर लेना। मैं ये नहीं बोल सकता कि ये क्वेश्चन आ नहीं सकता, आया नहीं है कभी, पर, अ, आरटीपी में किसी जमाने में डला हुआ था, देख लेना भाई आपकी मर्जी। ये भी क्वेश्चन इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के लिए, इसमें मुझे कुछ समझाना नहीं है, वैसे ही समझ में आ जाए। प्लीज जो क्वेश्चन है ऐसे क्वेश्चन तो मैं नहीं करूँगा।
सर लेकिन आपने तो क्लास में करवाया था। हाँ क्लास में करवाया था, क्लासेस हो चुकी है भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पर आ जाते। Okay sir, question number four zero. क्या ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन एक्चुअली बिजनेस वैल्यूएशन की बुक में है। अगर हमारी बुक की बात करो तो बिजनेस वैल्यूएशन में है और क्वेश्चन अच्छा है वैसे देखा जाए तो, इसलिए मैं करवा रहा हूँ क्योंकि इसमें गियरिंग और बीटा का यूज हुआ। पढ़े क्या? हाँ। बोल रहा है ए बी सी लिमिटेड, उसकी एक सब्सिडरी है, एक कंपनी है ए बी सी लिमिटेड और उसकी एक सब्सिडरी है जिसका नाम है के एल एम। ये कंपनी है ए बी सी और इसकी एक सब्सिडरी तो है ही नहीं है, एक के एल एम है। और भाई साहब ये क्या है, ये ए बी सी और इसकी एक सब्सिडरी है के एल एम, और जो ए बी सी है वो के एल एम को बेचना चाहता है। और एक कंपनी आ गई जिसका नाम है एक्स वाई जेड और बोलते हैं हम के एल एम को खरीदना चाहते हैं। एक्स वाई जेड जो है वो के एल एम को खरीदना चाहता है और उनका ये सोचना है अगर हम इसको खरीद ले तो जो अर्निंग है ना के एल एम उसमें दस परसेंट का ग्रोथ एक्स्ट्रा हो जाएगा। इट मीन्स इसको बोल रहा है वो सिनर्जी। अच्छा सर, बोले दस परसेंट बढ़ जाएगा भाई इसका बिजनेस अगर हम खरीद ले तो। वैसे अभी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना है इसका? अभी के एल एम का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है दस करोड़ और के एल एम खुद से भी काम करे तो मालूम है सात परसेंट तो वैसे ही हर साल बढ़ के आएगा प्रॉफिट, लेकिन अगर उसको एक्स वाई जेड खरीदे तो सात परसेंट तो आप अपने दम पे बढ़ा रहे हो, लेकिन हम दस परसेंट और बढ़ा देंगे। कौन कह रहा है? एक्स वाई जेड। फिर से समझना, सात परसेंट के एल एम अपने दम पे बढ़ा रहा है, लेकिन इसका कहना है एक्स वाई जेड का अगर हम आपको खरीद लेंगे ना हम दस परसेंट और ग्रो बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा post tax market return R M दिया हुआ है, ओके सर, आर एफ भी दिया हुआ और टैक्स का रेट भी दिया। टैक्स का रेट इधर तो नहीं दिया, आगे दिया। टैक्स का रेट तीस। अब कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, किस किस का दिया हुआ है, X Y Z, A B C और सर ये प्रॉक्सी जो के एल एम जैसा है, मतलब के एल एम की इंफॉर्मेशन नहीं दी है उन्होंने, एक सिमिलर कंपनी जो के एल एम है ना, के एल एम कोई अलग डिवीजन होगा तो उस डिवीजन जैसे एक इलेक्ट्रॉनिक डिवीजन है तो ऐसी एक सिमिलर प्रॉक्सी का उन्होंने डिटेल दे रखा है। नंबर ऑफ शेयर्स है, करंट मार्केट प्राइस है, डिविडेंड पे आउट रेशियो दे रखा है, डेट इक्विटी रेशियो दे रखा, प्राइस अर्निंग रेशियो दे रखा और इक्विटी बीटा दे रखा, इक्विटी बीटा दे रखा। एज्यूमिंग।
लिखा है assuming gearing level of KLM, KLM का जो गियरिंग लेवल है मतलब डेट इक्विटी रेशियो किसका, केएलएम, वो सेम ही है, मतलब किसके बराबर है, एबीसी। मतलब उनका ये कहना एबीसी की तरह एबीसी का जो डेट इक्विटी रेशियो है केएलएम का भी वही डेट इक्विटी रेशियो है। क्यों दिया पता नहीं। आपको निकालना है केई, केई निकालना है और किसका निकालना है, केएलएम का। KE cost of equity, CAPM use करेंगे और सीएपीएम को हमको आरएम मालूम है, आरएफ भी मालूम है, पर केएलएम का बीटा नहीं मालूम। और कौन सा बीटा चाहिए, इक्विटी बीटा। तो सर ये एक्स वाई जेड का, एक्स वाई जेड का क्यों यूज करेंगे भाई? सर एबीसी का यूज करो, एबीसी का यूज नहीं कर सकते, हमको तो इक्विटी बीटा चाहिए और इक्विटी बीटा है एबीसी का, पर एबीसी का मुझे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए केएलएम का। मुझे देखना पड़ेगा केएलएम में कितना रिस्क है। तो सर सिमिलर प्रॉक्सी का यूज करो, प्रॉक्सी का यूज नहीं कर सकते, हाँ, लेकिन गियरिंग ऑफ बीटा या लीवर्ड बीटा अनलीवर्ड बीटा में मैंने एक कॉन्सेप्ट आपको बताया था कि एसेट बीटा, याद है बिजनेस वैल्यूएशन में <clears throat> मैंने ये बोला था ओवरऑल बीटा या एसेट बीटा दो एक जैसी कंपनी, तो दोनों का ओवरऑल बीटा एक ही। It means S, ये कौन सा है सर, ये तो इक्विटी बीटा है ना। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि दोनों कंपनी का सिमिलर कंपनी का इक्विटी बीटा एक जैसा होगा, इक्विटी बीटा तो डिपेंड करता है डेट इक्विटी रेशियो पे। मैंने कहा एसेट बीटा एक जैसा होगा। आपको बिजनेस वैल्यूएशन का लेक्चर देखना पड़ेगा, अगर आपने नहीं देखा तो मैं जिम्मेदार नहीं हूं इसके लिए। ये बात मैंने यहां लिखा, asset beta of two similar company shall be same, एक जैसा होगा, शैल बी इक्वल। तो हमको इस कंपनी का पहले एसेट बीटा निकालना पड़ेगा और मैंने आपको फॉर्मूला दिया था एसेट बीटा निकालने का। डेट का बीटा क्या होता है, जीरो, तो beta of equity E, E plus D और डी के साथ वन माइनस टैक्स लगाना पड़ेगा, टैक्स है। तो हमें इक्विटी बीटा मालूम है किसका, प्रॉक्सी का। इसकी मदद से हम एसेट बीटा निकालेंगे प्रॉक्सी का, उसको यहाँ यूज करेंगे और यहाँ डेट इक्विटी रेशियो किसका रख-, रखेंगे, जो एबीसी का डेट इक्विटी रेशियो है ना, ये वाला रखेंगे। मतलब सर ऊपर क्या आएगा, ऊपर आएगा इक्विटी मतलब थ्री, थ्री और नीचे आएगा डेट वन माइनस टैक्स, तो इक्विटी बीटा आ गया और इक्विटी बीटा को यहाँ रखा तो ये के ई आ गया। This most important concept जो हमने लीवर्ड बीटा और अनलीवर्ड बीटा में पढ़ रखा। ठीक है सर, पहला काम तो वो पूछा कर लिया। फिर से बोला रेंज बताइए, बताओ केएलएम की वैल्यू कैसे निकाले, केएलएम बिफोर सिनर्जी और आफ्टर सिनर्जी।
सिनर्जी का मतलब दस परसेंट ऐड करके। सर तो कौन सी अप्रोच से करें? पहली बात तो प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है, तो एक प्राइस अर्निंग रेशियो अप्रोच से भी कर सकते। दूसरा डिविडेंड पे आउट रेशियो दे, तो डिविडेंड ग्रोथ मॉडल भी लगा सकते। तो पहले प्री सिनर्जी, प्री सिनर्जी का मतलब दस परसेंट छोड़ देना, उसके अलावा तब प्राइस अर्निंग रेशियो को यूज करते। पर प्राइस अर्निंग रेशियो किसका यूज करेंगे? अर्निंग मालूम है कि किसका अर्निंग चाहिए मुझे, केएलएम का। यस सर, दस करोड़। और याद रखा अर्निंग मुझे फ्यूचर का अर्निंग नहीं देखना होता, मुझे यही वाला अर्निंग देखना होता, दस करोड़। अभी का अर्निंग, अर्निंग कितना, दस करोड़। तो दस करोड़ में प्राइस अर्निंग रेशियो यूज कर रहा हूं मैं, प्री सिनर्जी दस परसेंट को भूल जाओ और सात परसेंट को अभी का अर्निंग देखना, अभी का पैट। पर प्रॉब्लम क्या है, प्राइस अर्निंग रेशियो किसका यूज किया जाए? सर एबीसी से तो हम निकल रहे हैं, इसका तो यूज नहीं कर सकते। या तो एक्स वाई जेड का यूज करो या तो प्रॉक्सी का। आईसीएआई ने दोनों यूज किया, उन्होंने बिफोर सिनर्जी बेनिफिट। पहला प्राइस अर्निंग रेशियो से, तो दस करोड़ इंटू दस मतलब किसका यूज किया, एक्स वाई जेड का प्राइस अर्निंग रेशियो, ठीक है, और प्रॉक्सी का प्राइस अर्निंग रेशियो, ठीक है, before synergy. Dividend growth model में क्या करना, बिफोर दस परसेंट का यूज नहीं करना, लेकिन डिविडेंड ग्रोथ मॉडल में डी वन लेना होता है। और अगर एक्स वाई जेड खुद से काम करे तो एक साल बाद का डिविडेंड चाहिए, और खुद से काम करे तो सात परसेंट का तो ग्रोथ हो ही रहा है। और डिविडेंड पे आउट रेशियो किसका यूज करना, बोले एक्स वाई जेड का भी यूज कर सकते, प्रॉक्सी का भी यूज कर सकते। तो ये वैल्यू निकाला। मेरी बात समझ, यहाँ दस परसेंट क्यों नहीं लिया मैंने, क्योंकि बिफोर से। यहाँ सात परसेंट बढ़ा के क्यों नहीं लिया, क्योंकि प्राइस अर्निंग मॉडल में अभी का अर्निंग लिया जाता है। अब सवाल ये है कि ये कैसे निकाला मैंने, प्री सिनर्जी। तो प्री सिनर्जी में बताओ मिनिमम वैल्यू कितना है सर, सौ। तब मैं देखो मिनिमम सौ और मैक्सिमम कितना दिख रहा है, एक सौ छत्तीस। अब सिनर्जी को यूज करना मतलब हर चीज में दस परसेंट ऐड कर देना। ओके, तो यहाँ दस परसेंट ऐड कर दिया, ग्यारह करोड़ ले लिया और उसके हिसाब से निकाला एक सौ दस, एक सौ बत्तीस, और यहाँ सात परसेंट तो बढ़ेगा, पर यहाँ ग्यारह का मतलब दस परसेंट आपको बढ़ाकर लेना पड़ेगा, हर जगह दस की जगह ग्यारह करोड़ ले लेना, ठीक है। उसमें मिनिमम वैल्यू ये और मैक्सिमम वैल्यू ये, बस यही पूछा था। Value of firm pre synergy बता दिया मिनिमम और मैक्सिमम, और पोस्ट सिनर्जी बता दिया मिनिमम, ठीक है। Okay, and the last question, question number thirty eight है ये। और मैंने एक आपको बोला था कि तीन कॉन्सेप्ट है, देखा जाए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है आ, हमारी बुक में, बिजनेस वैल्यूएशन में मिलेगा शायद। और मैंने आपसे बोला था तीन कॉन्सेप्ट थे, एक मर्जर और एक डी मर्जर और एक था लेवरेज्ड बाय डाउन। लेवरेज्ड सर ये होता क्या है? होता ये है, अगर इस क्वेश्चन के ही थ्रू समझा दूं तो टेंशन खत्म हो जाए। जैसे मैं किसी कंपनी में मैनेजमेंट देखता हूँ, ठीक है, और उस कंपनी के विषय में मुझे बहुत अच्छी तरह से मालूम है कि भले ही मार्केट में इस कंपनी की कोई वैल्यू नहीं है, पर इसमें कुछ बात है, और इसमें कुछ बात है, अगर मेरे पास पैसे होते तो इस कंपनी को मैं खरीद लेता। और मैनेजमेंट में काम करता हूं तो मेरे पास कहाँ से पैसे, तो मैं ऐसा कर सकता हूं कि थोड़े से पैसे मैं लगाऊं जितना मेरे पास है, और किसी वेंचर कैपिटलिस्ट को पकड़ूं और उसको समझाऊं कि देखो मैं जिस कंपनी में मैनेजमेंट देख रहा हूं ना बेहतरीन है यार, उसमें मतलब कंपनी बहुत अच्छी, भले मार्केट में स्थिति खराब है लेकिन कंपनी बहुत अच्छी है, अगर मैं हूं, मैं जानता हूं अच्छे से, अगर आप मेरे साथ मिल जाओ तो हम तो लॉटरी लगा देंगे। तो उस वेंचर कैपिटलिस्ट से मैं पैसा उधार लूंगा और उससे मैं कंपनी खरीदूंगा। This is buy out. Buy out तो कर रहा हूं पर कहां से पैसा उधार लेकर, और कुछ नहीं। और भी बहुत कुछ समझा सकता हूं, नहीं समझाना मुझे। तो उसी पे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 38। अ, करना नहीं करना आपके हाथ में है, मेरा काम है करवाने का। जब करवा रहा हूं तो आखिरी काम कर ही देता हूं। तो उनका कहना है एक पर्सनल कंप्यूटर डिवीजन जिसका नाम है डिस्ट्रेस लिमिटेड, ठीक है, और कंप्यूटर हार्डवेयर मैन्युफैक्चरिंग और स्टार्टअप, और उसके साथ फाइनेंशियल डिफिकल्टीज है भाई 2-3 सालों से मैनेजमेंट ने खुद ने कर दिया। और तो मैनेजमेंट ऑफ डिवीजन है जिसका नाम है मिस्टर स्मिथ, और मिस्टर स्मिथ इंटरेस्टेड है कि हम क्यों ना इस कंपनी को खरीद ले, और खरीदना है भैया तो पैसे चाहिए, और पैसे के लिए ये गया वेंचर कैपिटलिस्ट के पास। वैन कैप, एक वेंचर कैपिटलिस्ट है जिसका नाम है Venkap, European venture capitalist है, और वो कहता है कि चलो यार मैं पैसा लगाता हूँ। और एक कम जो डिस्ट्रेस लिमिटेड है वो कहता है कि ठीक है भाई हम बेच देंगे अपना डिवीजन, और कितने में बेचने को तैयार हो गए, 180 करोड़। 180 करोड़ आएगा कहाँ से? मिस्टर स्मिथ आपके पास पैसे है? मिस्टर स्मिथ बोलता है कि भाई देखो हमको total 85 crore shall be required to make this division viable. बोले टोटल देखो 180 करोड़ तो लगेगा किसमें, उसको खरीदेंगे उस डिवीजन को, और साथ में अस्सी, 85 करोड़ और लगेगा कम से कम उसको वायबल बनाने के लिए, तो टोटल कितना लगेगा भाई? तो टोटल लगेगा 185, नहीं 180 प्लस 85, टोटल लगेगा 265 करोड़। बोले 265 करोड़ की व्यवस्था ऐसी होगी, तो बोले सुनो मैं हूं मैनेजमेंट मिस्टर स्मिथ, तो बोले मैं लगाऊंगा 60 करोड़, ठीक है। अब भाई बोले वेंचर कैपिटलिस्ट आप लगाओ, और बोले इक्विटी के रूप में नहीं, बोले कुछ पैसा आप इक्विटी के रूप में लगाइए, कुछ पैसा आप डिबेंचर के रूप में, आपको 9% ब्याज मिलेगा, और उसके साथ एक वारंट भी अटैच है, और वारंट को आप शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, और साथ में 8% लोन, लोन के रूप में दे दीजिए, हम आठ परसेंट आपको ब्याज देंगे। इस तरह से टोटल दो सौ पैंसठ करोड़ की व्यवस्था हो जाएगी। इट मीन्स वेंचर कैपिटलिस्ट से ये मांग रहे हैं और साथ में इक्विटी मांग रहे हैं, ठीक है। नाइन परसेंट डिबेंचर पे आपको हम इंटरेस्ट देंगे, साथ में आपका पैसा वापस भी करेंगे और इसके साथ एक वारंट भी है, तो वारंट के बदले में आप शेयर्स भी ले लेना, और क्या चाहिए भाई, जाम थोड़ी लोगे आपके। और वारंट आप एक्सरसाइज कर सकते हो चार साल बाद कभी भी, और एक वारंट के बदले में आपको दस शेयर्स मिल जाएंगे। सर डिबेंचर का पैसा वो तो वापस मिलेगा ना यार, उस पर इंटरेस्ट भी मिलेगा, वारंट उसी के साथ अटैच है ना। थोड़ा ना सा आप वारंट क्यों समझा रहे हैं हमको अच्छे से, डिबेंचर, दैट्स इट. जो लोन है वो रिपे हो, रिपे करना है, मतलब यार ये एक सौ साठ करोड़ की बात कर, वो करना है आठवें साल में एक साथ, मतलब उस पर इंटरेस्ट भर देना पड़ेगा। बस डिबेंचर के साथ दिक्कत यह है कि आपको इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में रिपे करना पड़ेगा, ये एक दिक्कत है बस, डिबेंचर को इक्वल इंस्टॉलमेंट में रिपेमेंट करना। और कितने साल में? छह साल में। Mister Smith is of view that proposed dividend shall not be more than twelve point five percent of distributed profit for the first year. Mister Smith क्या बोल रहा है कि जितना भी कमाएंगे उस, उसमें से डिविडेंड देंगे और डिविडेंड हम साढ़े बारह परसेंट से ज़्यादा नहीं देंगे। और ईबीआईटी का उन्होंने अनुमान भी लगाया है कि पहले चार साल में ये ईबीआईटी होगा। कहना क्या, मांग क्या रहा है क्वेश्चन। टैक्स का रेट है पैंतीस परसेंट और पाँच छः साल तक ये चेंज नहीं होगा टैक्स, गवर्नमेंट पे बहुत विश्वास है इनको। और अब वेंचर कैपिटल को मनाने के लिए कि आओ पैसे लगाओ, तो इन्होंने पिच प्रेजेंटेशन किया और उन्होंने बताया कि वेनकैप से बोला कि सुनो वेनकैप, जो हमारा बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी है ना, हाँ बोले वो चार साल में बीस परसेंट के हिसाब से ग्रो होगा। मतलब बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी, अब देखना पैसे तो लगाओ, जो बुक वैल्यू पर शेयर दिखे रहा है ना, वो चार साल में बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी चार साल में बीस परसेंट पर एनम के हिसाब से ग्रो हो जाएगा। ये फेक तो नहीं रहा है मिस्टर स्मिथ। तो बोले इसी वजह से वेनकैप लगाने के लिए तो तैयार हो गया पैसा, लेकिन वो डाउटफुल था कि यार ये जो ग्रोथ रेट की बात कर रहा ना बीस परसेंट पर एनम, पता नहीं ये सच है कि नहीं है। पहले मिस्टर स्मिथ को बताना पड़ेगा कि देखो भाई ऐसा ईबीआईटी है पक्का बीस परसेंट का ग्रोथ होगा और बीस परसेंट से ज्यादा होगा कि कम होगा, प्लीज सीए साहब आप ये चेक करो। दूसरी बात है मिस्टर स्मिथ जो है वो बोल रहे हैं वारंट के बदले में हमें दस शेयर्स नहीं चाहिए, हमें अठारह शेयर्स चाहिए। तो क्या मिस्टर स्मिथ को तैयार हो जाना चाहिए? दो चीजें, You are required to determine, पहले ये बताना कि 20% का ग्रोथ है कि नहीं है, और उसके बाद आपको बताना कि 18 शेयर्स, क्या स्मिथ आप 18 शेयर्स देने के लिए तैयार हो जाओगे एक वारंट पे। सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, book value per share. Sir book value per share तो अभी भी निकल सकता है, कैसे? Sir book value per share ऐसे निकलता है, इक्विटी अभी बुक वैल्यू पर शेयर की साठ plus twenty two point five zero, sir अभी साठ plus twenty two point five zero, और कुछ है क्या सर? अभी ये जो है बुक वैल्यू है eighty two point five zero. पाँच चार साल में, आने वाले चार साल में क्या होगा जरा बताओ। प्रॉफिट कमाएँगे, उसका रिजर्व होगा, वो रिजर्व में से जितना डिविडेंड बांटेंगे और उसके बाद जो बचेगा वो हमारे कैप, अ, इक्विटी में ऐड होते जाएगा। बस यही प्रेजेंटेशन करना था, बाकी और कुछ नहीं। चेक करते हैं। सबसे पहले, सबसे पहले डिबेंचर को भी तो पेमेंट करेंगे, यस। तो डिबेंचर है कितने के सर? 22.50 करोड़ की, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? 9%। और कितने साल में चुकाना है? 6 साल में, और इक्वल इंस्टॉलमेंट में चुकाना। तो इक्वल इंस्टॉलमेंट निकालने का तरीका है, एक लीजिंग चैप्टर होता था या इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसीओ मैंने निकालना सिखाया है, वही मैं निकाल रहा हूँ कि मुझे 22.50 करोड़ देना है और टोटल 6 साल में देना है, तो हर साल का इंस्टॉलमेंट आ गया 5.0156। ये क्यों निकाल रहा हूँ? क्योंकि मुझे 4 साल का इंटरेस्ट चाहिए, इंटरेस्ट का अमाउंट, क्योंकि डिबेंचर हर साल कम होते जाएँगे तो इंटरेस्ट भी तो कम लगते जाएगा। एक बेकार की चीज़ डाल रखा है, बाकी क्वेश्चन बहुत अच्छा था, ये कैलकुलेशन क्यों बेकार में बता रखा। ओके, फिर क्या किया है सर इन्होंने? इन्होंने पहले ईयर लिखा, फिर इंस्टॉलमेंट लिखा। अब इस इंस्टॉलमेंट में इंटरेस्ट भी है और प्रिंसिपल भी है। तो इन्होंने क्या किया कि यार पहले साल 22.50 पे हमें 9% इंटरेस्ट देना पड़ेगा, 22.50 का 9%, 2.025, तो इतना इंस्टॉलमेंट दे रहा है, इसमें से इतना तो इंटरेस्ट का गया, तो बचा हुआ जो पेमेंट हो रहा है वो किसका हो रहा है? प्रिंसिपल का हो रहा है। तो अब प्रिंसिपल जो मेरे पास लोन बाकी रहा 22.50 में से ये माइनस हो गया, तो बचा हुआ क्लोजिंग बैलेंस बचा माइनस टू पॉइंट नाइन नाइन, तो सर क्लोजिंग बैलेंस बला 19.5094। अब इस पे निकलेगा इंटरेस्ट। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो बैलेंस बचते जाएगा उस पे इंटरेस्ट निकलते जाएगा। मेरा मेन उद्देश्य क्या था? मेरा मेन उद्देश्य था इंटरेस्ट निकालना। क्यों? क्योंकि मुझे लास्ट में रिटर्न प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, रिटर्न अर्निंग। अब हम तैयार हो चुके हैं और हमें यहाँ से स्टार्ट करना है ईबीआईटी, और ईबीआईटी में से क्या माइनस करोगे? इंटरेस्ट।
तो सबसे पहले मैंने ईबीआईटी लिखा, उसमें से डिबेंचर का इंटरेस्ट निकाल ही लिया और लोन का इंटरेस्ट एक जैसे ही आएगा। लोन का इंटरेस्ट कितना परसेंटेज है सर? लोन का इंटरेस्ट है 160 करोड़ का 8%, तो वो भी माइनस किया। सर ये क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं कि कर दीजिए, मैंने वैसे भी एग्जाम ओरिएंटेड में नहीं करवा रखा है। ठीक है, तो ईबीटी आ गया टैक्स, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया, और इसमें से डिविडेंड जाएगा 12.5%, 21.564 5%। ठीक है सर, इसमें से डिविडेंड जाएगा 12.5%, तो सर इतना बचेगा। अब ध्यान से समझ, हर साल जो कमाओगे डिविडेंड दोगे, हर साल जो कमाओगे डिविडेंड हर साल। और ये जो ये इस साल का बचा सेकेंड ईयर का, मैं रिजर्व ऐड कर रहा हूं, पिछले ये ऐड हो जाएगा। ठीक है सर, ये मतलब ये वाला ऐड हो रहा, अब रिजर्व इतना होगा, ये इसमें ऐड हो जाएगा, इस तरह से ये रिजर्व आ जाएगा। लास्ट का रिटर्न प्रॉफिट और बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी हमको मालूम है 82.50, तो ये 82.50 और 4 साल बाद ये आ गया बुक वैल्यू। ये बुक वैल्यू शुरू का है आज का और ये बुक वैल्यू है 4 साल बाद का। तो डर्टी पावर को बिना यूज किए तो आपने सस्टेनेबल कंपाउंडेड ग्रोथ रेट निकाला 23.96। तो मिस्टर स्मिथ आप सही बोल रहे हैं, और मिस्टर स्मिथ भी बता रहा कि देखो हम बोल रहे थे ना 20% से ज्यादा का ग्रोथ है, यहाँ तो 23.96% ग्रोथ। तो पहली बात, ये बात तो हमको समझ में आ। दूसरा क्या बोल रहा है, 10 के बदले में कितना, 18 डिबेंचर, 18 शेयर्स मांग। तो मिस्टर स्मिथ को तैयार हो जाना चाहिए कि नहीं होना। इक्विटी अभी मिस्टर स्मिथ ने कितने शेयर्स होल्ड कर रखा है, 6 करोड़, 10 रुपए का एक शेयर्स। और डेट या वेनकैप के पास अभी शेयर्स कितने हैं, 2.25 करोड़। डिबेंचर इतने के एक डिबेंचर का वैल्यू है 100, तो इतने डिबेंचर और 18 शेयर्स, तो वेनकैप के पास हो जाएंगे 4.05 करोड़ और शेयर्स मिल जाएंगे, तो टोटल उसके पास हो जाएगा 6.30 करोड़ शेयर्स। तो मिस्टर स्मिथ आपका काम खत्म हो जाएगा, क्योंकि कंट्रोलिंग इंटरेस्ट किसके पास हो जाएगा, वेनकैप के पास हो जाएगा। तो प्लीज आप तैयार मत हो, ठीक, ओके सर। बहुत ज़्यादा मैंने मर्जर के क्वेश्चंस करवा, इतना नहीं करवाना चाहिए था, पर चलो ठीक है, एक डर बना रहता कि क्या आएगा क्या नहीं आएगा, तो ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चंस करवा दिए हैं। बाकी आपकी खुद की प्रैक्टिस पर डिपेंड करता है। Thank you so much, merger खत्म, बाय।